नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का मैं प्रशांत Bihar Adda247 के इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और बहुत अच्छे तरीके से आप सभी लोग अपनी पढ़ाई को कर रहे होंगे। तो मैं इस सेशन में दोस्तों आपका ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करूंगा और ना ही किसी भी क्षण को कोशिश करूंगा कि वो नष्ट हो और आप उसमें कुछ सीखे नहीं। मित्र, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है। इस सेशन के बारे में थोड़ी सी पहले आपको एक मिनट में पूरी जानकारी दे देता हूं कि इस सेशन के में क्या होने वाला है और ये सेशन किसके लिए बहुत बेहतरीन होगा। आप जानते हैं कि सभी लोग बीपीएससी की जो अभ्यर्थी हैं, जितने भी अभ्यर्थी हैं वो सभी लोग अच्छे तरीके से तैयारी कर रहे होंगे और उस तैयारी को अंजाम देने के लिए हम सबको पता है कि तीन चीज़ों की आवश्यकता बहुत ज़्यादा होती है। पहली बात करें तो सिलेबस पता होना चाहिए, दूसरी बात करें सिलेबस के साथ साथ आपको पिछले वर्ष का कटअप पता होना चाहिए और तीसरी जो मुख्य बातें हो जाती है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत जरूरी है कि पता होनी चाहिए कि इस टॉपिक से कितने प्रश्न बन रहे हैं। तो आप अच्छे भली भांति तरीके से आप सभी लोग सिलेबस जानते हैं और कटअप तो भाई इसका नाम ही मत लीजिए, सभी लोग कटऑफ के विषय में जानते हैं। अभी हाल में जो कटऑफ आई उसको भी देखते हुए या पिछले वर्ष की जो कटऑफ है, अगर हम बात करें छियासठवीं की तो एक सौ जो आठ पे कटऑफ गई है, जनरल की बात कर लें, सड़सठवीं की बात कर लें तो एक सौ तेरह पर कटऑफ गई है, उससे पहले की बात कर लें तो वो संतानवे पर गई थी। तो इस तरह से कटऑफ का जो रेशियो है एक सौ तीन, संतानवे, फिर बात कर लेते हैं एक सौ आठ, फिर इस बात की बात कर लेते हैं अभी सड़सठवीं का, तो वो हो जाता है एक सौ तेरह। तो ये कटऑफ की कहानी चलती रहेगी। तो आज के सेशन में अगर मुख्य रूप से बात करें तो जी हाँ, हम आप यहाँ देख रहे होंगे तो हमने एक क्वेश्चन सेट रखा है और यहाँ पर है sixty six BPSC previous year question answer which is given by the commission. कहने का अर्थ ये हुआ कि बीपीएससी ने जो आंसर दिया है उस आंसर के अकॉर्डिंग हम एक सीरीज लेके चल रहे हैं आप सभी लोगों के लिए और हम उस पर लगातार चर्चा करेंगे। तो सिक्सटी सिक्स जो बीपीएससी है दोस्तों, जी हाँ, तो आप लोग यहाँ पर मित्र एक बार पूरी तरह से कंफर्मेशन ले हो जाइए कि आ, क्या होने वाला है इसके लिए। जो 66 बीपीएससी है उसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैं आपको करवा रहा हूं और याद रखिएगा मैं इस पर किसी भी प्रकार का आपका कमेंट नहीं लूंगा। सारा कमेंट आपको जब सेशन कंप्लीट हो जाता है तो ऑफलाइन कर दीजिएगा, किसी प्रकार की असमंजस होंगी या कुछ भी चीज़ें होंगी तो आप उसे ऑफलाइन कमेंट में कर देंगे और मैं उसका हमेशा कोशिश करता हूं कि आपको जवाब दूं। ठीक है, इसमें सीधा चलेंगे और मैं इस पर कुछ ज़्यादा विस्तृत चर्चा नहीं करूंगा। जो आयोग ने उत्तर दिया और किस तरह के सवाल पूछे गए हैं सिक्सटी सिक्स बीपीएससी में, तो उस सवाल को लेकर मैं आया हूँ और ये सवाल लगातार हम लोग चलते हैं डेढ़ सौ प्रश्नों की श्रृंखला में। मैथ के क्वेश्चन होंगे तो उसे आपको बस मैं आंसर बता दूंगा, उसे आप देख लीजिएगा, बाकी चीजें हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं। तो लगातार बने रहिएगा और एकदम सीधा आंसर जानना है और आगे की ओर बढ़ना है। चलिए दोस्तों, तो ये जो है अभी आपको मैं ये पूरा आप देख रहे होंगे, ये बोर्ड के द्वारा जो आंसर शीट दिया गया था उस आंसर शीट को भी मैंने लगा दिया और जो हम चर्चा करने वाले हैं वो उत्तर पुस्तिका का, ये याद रखिएगा पुस्तिका श्रृंखला बी है, यानी कि क्वेश्चन बुकलेट नंबर बी है, उस पर हम लोग बात करेंगे और उस बुकलेट को हम सॉल्व करने जा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए चलिए पहले प्रश्नों के साथ मैंने प्रश्नों को थोड़ा सा काट के यहाँ इस तरह से रख दिया कि आपको दिखे, क्योंकि पिछली बार आपसे को नहीं दिख रहा था, इसमें आपको दिखेगा भी। पहले प्रश्नों के साथ चलते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न है बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन है? तो हम सभी लोग जानते हैं कि बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह थे, ठीक है। तो पहले मुख्यमंत्री कौन होंगे? तो श्री कृष्ण सिंह होंगे। दूसरा क्वेश्चन पूछा गया, बिहार में कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ रखा गया था? हम सबको पता है कि आप जानते होंगे, बांकीपुर के बारे में जानते होंगे, गया के बारे में जानते होंगे, और इसमें ऑप्शन भी गया दिया है, लेकिन याद रखिएगा गया से पहले बिहार में जो हुआ था वो हुआ था पटना में, ठीक है। जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था गया से पहले कहाँ हुआ था? पटना में हुआ था, इस बात का ध्यान रखिएगा। तीसरे प्रश्न पर चलते हैं, जयप्रकाश नारायण को कौन सी उपाधि दी गई? जी हाँ, बहुत ही आसान सा प्रश्न है, प्रश्न का उत्तर तो हम सभी लोग जानते हैं, लोकनायक जयप्रकाश नारायण, ठीक है, बहुत अच्छा। अगला प्रश्न कहता है कि निम्न में से किस कॉलेज में गांधी जी ने पढ़ाई की थी? गांधी जी ने किस कॉलेज में पढ़ाई की थी उसके बारे में पूछा गया। श्यामलाल दास कॉलेज भावनगर में, धर्मेंद्र सिंह जी कॉलेज राजकोट में, गुजरात कॉलेज अहमदाबाद में, बहाउद्दीन कॉलेज जूनागढ़ में, या इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक। तो यहाँ पर बात करें गांधी जी का तो श्यामलाल दास कॉलेज भावनगर में गांधी जी ने पढ़ाई की थी, याद रखिएगा। अगला प्रश्न पूछा गया आपसे कि इनमें से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सक्रिय भाग लिया था? ऑप्शन में नाना साहेब ने, बेगम हजरत महल ने, मौलवी अहमद शाह ने या बेगम जीनत महल ने। तो अगर हम इसमें देखें इस ऑप्शन के अनुसार कि नाना साहेब कानपुर से बिल्कुल ये भाग लिए थे, कानपुर से लड़ने वाले में नाना साहब थे। बेगम हजरत जो लखनऊ से ये क्या कर रही थी, नेतृत्व कर रही थी। मौलवी अहमद की बात करें तो फैजाबाद से कर रहे थे, ठीक है। और बेगम जीनत महल की बात करें तो ये दिल्ली से भी थी। तो यहाँ पर हम अगर बात करते हैं तो ऑप्शन जो है ई के साथ हम लोग इसमें चलेंगे। ऑप्शन ई जो होगा पांच का आंसर होगा, ये सभी लोग उसमें भाग ले रहे थे। अगले सवाल पर चलते हैं। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर सिक्स पर चलिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स में कह रहा है कि किस अधिनियम के बारे में जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि हमें एक ऐसी आ, सरकार या कार दी गई है, कार के बारे में बात कर रहा है कि ऐसी कार दी थी जिसमें सब ब्रेक थे किंतु इंजन ही नहीं था। मतलब प्रश्न ऐसा है कि कार तो थी, उसमें सभी ब्रेक ही हैं, इंजन का कुछ पता ही नहीं है। इसको किस में कहा गया, किस अधिनियम के अंतर्गत कहा गया था, किस अधिनियम को? अठारह सौ अंठावन का अधिनियम, उन्नीस सौ नौ का अधिनियम, उन्नीस सौ उन्नीस का अधिनियम, उन्नीस सौ पैंतीस का अधिनियम, या इनमें से कोई नहीं। देखिए अठारह सौ अंठावन का जो अधिनियम था वो स्वतंत्रता संग्राम हुआ था उसके बाद आया था, जिसमें हम सभी लोग जानते हैं कि सत्ता को जो कंपनी के हाथों से निकालकर ब्रिटिश काउंट के हाथों में रख दिया गया था। तो ये तो पॉसिबिलिटी है नहीं। उन्नीस सौ नौ हम सभी लोग जानते हैं कि भैया धीरे धीरे यहाँ से चीज़ें बदलने लगी थी। उन्नीस सौ नौ या उन्नीस सौ यहाँ पे हम दो चीज़ों से जानते हैं, एक तो चेम्सफोर्ड के अधिनियम से भी हम समझते हैं, ठीक है ना, और मांटेंग्यू चेम्सफोर्ड की अधिनियम जो कहते हैं वो सब भी चीज़ें हैं। तो ये सब ऑप्शन तो दोनों होगा नहीं, बचा क्या, किसे कहा गया था? तो भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के बारे में इन्होंने ये कथन कहा था। अगली बात लेके चलते हैं, दांडी मार्च कितने दिनों तक चली थी? सवाल है दांडी मार्च कितने दिनों के लिए चला था? तो 10 दिन के लिए, 20 दिन के लिए, 24 दिन के लिए या 30 दिन के लिए। तो दोस्तों हम सबको पता है कि दांडी मार्च जो गांधी जी के द्वारा शुरू किया गया था वो 24 दिनों के लिए दांडी मार्च जो मार्च था वो प्रारंभ हुआ था, आपको पता होगा, ठीक है ना, 24 दिनों के लिए ये चला था।
अगला है ऑप्शन में कि प्रसिद्ध गीत सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, इसके रचयिता कौन है। रचयिता के बारे में पूछा जा रहा है कि इन्होंने किसने इस गीत को लिखा था, सरफरोशी की तमन्ना। सूर्य सेन ने, चंद्रशेखर आजाद ने, सरदार भगत सिंह ने, राम प्रसाद बिस्मिल ने, या इनमें से कोई नहीं। तो आयोग के द्वारा जो उत्तर दिया गया था इनमें से आयोग के द्वारा कोई नहीं उत्तर दिया गया है, ठीक है। बंगाल विभाजन के प्रत्याघात के रूप में कौन सा आंदोलन शुरू हुआ? दोस्तों हम सभी लोग जानते हैं बंगाल विभाजन कहने का अर्थ 1905 में बंगाल विभाजन हुआ था, जिसके बाद आप जानते हैं बंग भंग आंदोलन भी हुआ था, ठीक है। और इसी के दौरान पे रविन्द्रनाथ टैगोर जो थे उन्होंने एक गीत लिखा था अमार सोनार बांग्ला, ठीक है, जो आज के डेट में कहें तो किस देश का, इसे आप कमेंट में लिख दीजिएगा कि अमार सोनार बांग्ला किस देश की आज राष्ट्रगीत है, राष्ट्रगान है। तो इस बात को बंगाल विभाजन के प्रत्याघात के रूप में जो आंदोलन शुरू हुआ था वो कौन सा आंदोलन था? तो स्वदेशी आंदोलन था, ठीक है। अगला है कि इनमें से 1945-46 में दिल्ली में हुए आईएनए के मुकदमे मुकदमे के पक्ष में पेश हुए वकील कौन से थे? जो आईएनए के पक्ष में आपको पता होगा, आईएनए, ठीक है ना, नेवी से संबंधित जो चीजें थी उसमें जो मुकदमा हुआ था उसके पक्ष में कौन से वकील शामिल हुए थे? ऑप्शन है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, भूला भाई, के एम मुंशी, सरदार पटेल। यहाँ पर बात करें तो ना राजेंद्र प्रसाद थे। राजेंद्र प्रसाद अगर पैंतालीस छियालीस की बात करें तो मंत्रिमंडल में सबसे पहले क्या हुआ था, इन्होंने कृषि का और खाद्य मंत्रालय का, ये आपको पता होगा जो छियालीस में पहली मंत्रिमंडल गठित हुई थी अंतरिम मंत्रिमंडल, उसमें थे, ये नहीं होंगे। के एम मुंशी नहीं होंगे, सरदार वल्लभ भाई पटेल नहीं होंगे। जो उत्तर होगा इसमें भूला भाई देसाई जो थे उन्होंने पेश एज ए वकील वो किए थे। अगला है ऑप्शन कि मैडम कामा ने भारत के तिरंगा स्वतंत्रता ध्वज को कहाँ फहराया था? जी हाँ, मैडम जो मैडम भिकाजी कामा है, पूरा नाम है, इसमें सीधा लिखा गया मैडम कामा, तो हम लोग जानते हैं मैडम भिकाजी कामा जो है उन्होंने तिरंगा को कहाँ फैला फहराया था, फ्लैग को, उसके बारे में पूछा गया। क्या पेरिस में, लंदन में, स्टुटगार्ट में, जेनेवा में, या इनमें से कोई नहीं? तो दोस्तों इसमें हम सभी लोग जानते हैं जो स्टुटगार्ट है वहां पर मैडम भिकाजी कामा ने तिरंगा को फहराया था। अगले सवाल पर चलते हैं। अगला सवाल मैथ्स का है, सिर्फ मैं उत्तर बताते हुए चलूंगा, जो जीएस होगा उस पर मैं बात करूंगा। अगला है निम्न में से कौन सी जोड़ी सही है? ऑप्शन पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सी जोड़ी जो है वो सही है। विनोबा भावे द्वितीय व्यक्तिगत सत्याग्रही, ठीक है। अगला है C R Das Deshbandhu, William Wedderburn 1907 के कांग्रेस सभापति, श्यामजी कृष्ण वर्मा पेरिस में इंडिया हाउस के संस्थापक, या इनमें से कोई नहीं। इस तरह के जो चीजें हैं तो ऑप्शन यहाँ पर बी के साथ हम लोग चलेंगे। भारतीय कांग्रेस द्वारा किस दिन पूर्ण स्वराज की जो दिवस है उसकी घोषणा की गई थी? पूर्ण स्वराज के लिए पूछा गया ऑप्शन में है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस या इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ पचास। देखिए दोस्तों यहाँ पर जो डेट पूछा गया कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस दिन को पूर्ण स्वराज, हम सभी लोग जानते हैं कि पूर्ण स्वराज की जो घोषणा की गई थी वो 30 जनवरी 1930 को की गई थी और इसीलिए 26 जनवरी को हम लोग गणतंत्र दिवस जो मनाते हैं इसी के कारण हम लोग मनाते हैं। हालांकि 15 आठ उन्नीस सौ सैंतालीस आपको पता है, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आज़ाद हुआ था, ठीक है, और 30 जनवरी आपको पता ही होगा, ठीक है, शहीद दिवस के रूप में भी हम लोग मनाते हैं, ठीक है, उन्नीस सौ अड़तालीस को जो गांधी जी की हत्या हुई थी, तो ये तो पॉसिबल है नहीं, हम डेट से भी इसे अलग कर सकते थे। अगली बात करते हैं बिहार की स्थापना। इसे तो आप तैयारी कर रहे हैं तो आप सबसे पहले ही जानते होंगे कि उन्नीस सौ बारह में बिहार की स्थापना होती है।
ठीक है। और 1936 में फिर बिहार उड़ीसा अलग होती है। फिर 2000 में हम सभी लोग जानते हैं कि झारखंड और बिहार में बंटवारा हो जाता है। तो तीनों चीज़ों को हम सभी लोग पहले से भी जानते हैं। बिहार में तीन कटिया पद्धति, नील की खेती के लिए भूमि का कितना भाग अमानत रखा जाता है। देखिए ये सवाल बहुत है, तीन कठिया मतलब क्या, हम जानते हैं कि बिहार में जब कट्ठा की बात आती है तो हम लोग कहते हैं बीस कट्ठा की बात करते हैं। तो बीस कट्ठा पर जो तीन कट्ठा खेती होगी वो नील की होगी। इस तरह से जो था वो गोरे लोगों की चाल की वजह से ये सारा चीज़ किया गया था, जिसपे चंपारण सत्याग्रह भी हुआ था, तिनकठिया नील आंदोलन भी हम लोग जानते हैं। तो इस रूप से अगर बात करें तो तीन बीस होगा, क्या होगा, तीन बीस की बात कहा जाता है। मतलब एक बीघा में कितना, तो तीन कट्ठा आपको नील उपज करना ही करना है, ठीक है। और नील क्या था, तो भैया ये तो बहुत ज़्यादा कॉमर्शियल आइटम था जिसे विदेश भेजा जाता था। तो इसने हर किसान को क्या कह दिया गया था कि जबरन आपको एक बीघे में तीन कट्ठा खेती आपको नील को की जो खेती है वो आपको करना पड़ेगा। अगले बात को लेकर चलते हैं। मैथ्स का क्वेश्चन था, पाँच सौ अंठानवे प्लस चार चार सौ उनासी का स्क्वायर माइनस पाँच सौ अंठानवे माइनस चार सौ उनासी का स्क्वायर, मतलब A square A plus B का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर बटे ए इंटू बी कर दिया। तो इसका आंसर सीधा जानते हैं कि सर चार होगा, ये तो हम लोग सभी जानते हैं चार इसका उत्तर होगा। फिर अगले देखते हैं तो ये शहर की जनसंख्या इतना सत्रह एक लाख छिहत्तर हज़ार चार सौ है। यदि यह पाँच प्रतिशत की दर से सालाना बढ़ती है तो साल के बाद कितनी जनसंख्या होगी, तो दो साल के बाद हम लोग सभी जानते हैं पाँच प्रतिशत से बढ़ाएगा, दो सालों के बाद जनसंख्या पूछा जा रहा है, तो इसको आप सॉल्व कीजिएगा तो इसका उत्तर आपको आराम से मिल देखने को मिल जाएगा मिल जाएगा, ठीक है ना। चलिए मैथ्स के क्वेश्चन बहुत आसान ही थे, ज़्यादा नहीं था ऐसा। फिर अनुक्रम के विषय में पूछा गया कि चार अठारह अड़तालीस एक सौ दो सौ चौरानवे चार सौ अड़तालीस लुप्त संख्या, तो लुप्त संख्या का उत्तर है यहाँ पर एक सौ अस्सी दिया गया है आयोग के द्वारा, हम नहीं दे रहे, आयोग के द्वारा उत्तर है। अगला two N C three N C two करके यहाँ पे ऑप्शन है और इस तरह का इसका उत्तर सिक्स दिया गया है। एम संख्याओं का औसत एन स्क्वायर है और एन संख्याओं का जो औसत है वो एम स्क्वायर है, तो m plus N संख्याओं का औसत क्या होगा, तो m plus N संख्याओं का औसत mn होगा। ये मैथ्स की चीज़ें हैं इसलिए मैं इसको सीधा आंसर लगा दे रहा हूँ, बाकी हम फिर बात करेंगे। फिर यहाँ दिया कि एक स्कूल में वही टीमों की बात करें तो यहाँ पर एक आंसर दस है और मोहन 25 दिनों में यानी टाइम एंड वर्क से है तो इसका उत्तर ग्यारह दिन है टाइम एंड वर्क वाला। आप लोग क्वेश्चन जरूर देख लीजिएगा और आप कोशिश करिएगा बनाने का। एक आपको घड़ी से प्रश्न पूछा गया था, उसमें एक घड़ी दोपहर बारह बजे चलना शुरू करती है तो पाँच बजकर दस मिनट में, ठीक है, कितने घंटे की सुई घूम जाएगी, तो ये लगभग एक सौ पचपन डिग्री जो है ये घड़ी घूम जाएगी। ये मैथ्स के सवाल थे, इस तरह के सवाल आपके मैथ्स में पूछे जाते हैं, इसलिए उत्तर आप चाहें तो देख लें। निम्न में कौन सा एक प्राकृत संख्या का वर्ग नहीं होगा, भाई प्राकृत संख्या का बोला कि वर्ग नहीं होगा और ऑप्शन में दिया है नौ दो चार यहाँ करके, तो यानी कि एक उत्तर जो दिया है एक तैंतालीस छः सौ बयालीस वाला, और यहाँ पे दिया गया है x और y यानी क्वाड्रेटिक इक्वेशन टाइप का क्वेश्चन है। यहाँ से x और y का वैल्यू निकालना है तो x और y का वैल्यू तीन और दो निकलेगा, यहाँ पे पुटअप कीजिएगा तो उत्तर निकल के आ जाएगा। इसे चाहे तो आप सॉल्व भी कर सकते हैं।
अब आते हैं यहाँ पे कुछ साइंस के क्वेश्चन हैं। लगातार मैं एक सेट नंबर बी पर एक लाइन से मैं चल रहा हूँ, ठीक है। और माफ़ कीजिएगा मैं आपके कमेंट को अभी नहीं देख पा रहा हूँ, क्योंकि आपके कमेंट को करूंगा तो मुझे डेढ़ सौ क्वेश्चन सॉल्व करने में हमको कम से कम पाँच छः घंटे लग जाएंगे सभी चीज़ों को देखते हुए, ठीक है। तो मैं सीधा उत्तर बताते जा रहा हूँ, आपका समय बता बचाता जा रहा हूँ। आप लोग क्वेश्चन देखिए और इस तरह के सवाल आते हैं जो नए अभ्यर्थी हैं उनके लिए बहुत ही जरूरी है। अगला आ जाता है कि अदरक तना है या जड़ नहीं है। देखिए ये बहुत ऑप्शन है, बोला कि अदरक क्या है, तना है, जड़ नहीं है, क्योंकि अदरक जो है बिल्कुल सही बात याद रखिएगा, अदरक एक प्रकार का तना होता है, जड़ नहीं होता है। जी हाँ, स्टेम की बात करें, क्योंकि इसमें हम बात करेंगे तो नोड और इंटरनोड नहीं होते हैं, जिसको हम हिंदी में कहते हैं पर्व और पर्व संध्या इसमें नहीं पाई जाती है। इस कारण से अगर जड़ होता, बात याद रखना कि जड़ नहीं है तो ये इसमें नोड और इंटरनोड होते हैं, सॉरी माफ कीजिएगा, इसमें क्या है, होते हैं, अगर जड़ होता तो नहीं होता। अगला है निम्न में सबसे मीठी क्या होती है। सबसे मीठी चीनी की बात करेंगे तो फ्रुक्टोज जो होता है वो सबसे मीठी है। ग्लूकोज, माल्टोज, सुक्रोज की बात कहा, जो फ्रुक्टोज होती है जो फल से प्राप्त होती है सबसे ज्यादा मीठी होती है। अगले सवालों को लेकर चलेंगे। देखिए सवाल कैसे बायोलॉजी से पूछा गया, निम्न में से कौन सा सच्चा फल नहीं है। देखिए दोस्त यहाँ पे सच्चा फल यानी कि फॉल्स फ्रूट और ट्रू फ्रूट से सवाल पूछा गया, असत्य फल और सत्य फल। हम सभी लोग जानते हैं सत्य फल उसे कहते हैं जिनका विकास क्या होता है, भ्रूण से होता है, केवल और केवल एम्ब्रियो से हो रहा हो और किसी भी पौधे का कोई और पार्ट उसमें सहायक नहीं हो। लेकिन दूसरी बात बोला असत्य फल का, असत्य फल मतलब पौधे का भ्रूण तो है ही, भ्रूण के अलावा उसके और भी मतलब उस पौधे के और भी भाग उसमें सम्मिलित हो, असत्य फल कहलाता है। तो कौन सच्चा फल नहीं है अगर हम बात करें तो सेब जो है वो सच्चा फल नहीं है, बल्कि अंगूर, खजूर और यहाँ पे आलू बुखारा, ये सारे क्या हैं, सच्चे फल के उदाहरण हैं। ऑप्शन आ जाता है फलियां अत्यधिक पौष्टिक होता है क्योंकि उनमें प्रचुर मात्रा में क्या होती है, फलियां। जी हाँ, जब आप जिम वगैरह करने जाते हैं तो आपको फलियां यानी कि दलिया वगैरह कहा जाता है कि आप खाइए, तो उसमें सबसे अधिक मात्रा में क्या होती है। जब उसमें हम बात करें तो उसमें चर्बी, वसा, प्रोटीन, तेल, स्टार्च या इनमें से कोई नहीं, तो हम कहेंगे सबसे अधिक मात्रा में फलियां में जो होती है वो प्रोटीन की मात्रा होती है। सबसे अधिक मात्रा में उसमें क्या होती है, प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है। अगला ऑप्शन है फिर से साइंस, ये सारे क्वेश्चंस आपके साइंस के हैं, किस लेवल के क्वेश्चन है साइंस के, ये आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अगला ऑप्शन प्रश्न कह रहा है कि लौंग एक मसाला है, पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है। देखिए हम हमेशा कहते हैं कि प्लांट वाला जो है ना, प्लांट मॉर्फोलॉजी, वहां से प्रश्न आपको ज़्यादा पूछने को देख, देखने को मिल रहा है, यहाँ पर सवाल पूछ भी रहा है, तो प्लांट मॉर्फोलॉजी को आप सही तरीके से जरूर पढ़िएगा। अब देखते हैं कि कहा कि लौंग कहाँ से प्राप्त होता है, फल है, तना है, जड़ है, फूल की कली है। तो मित्र हम सभी लोग जानते हैं कि जो लौंग है वो एक प्रकार से फूल की कली होती है, ठीक है। अगला पूछा गया मांसपेशी में जो दर्द के उपचार में उपयोग किए जाने वाला विकिरण कौन सा है। देखिए दोस्त मांसपेशी जो है उसमें कभी कभी दर्द हो जाता है, तो हम जैसे मान चलिए गठिया रोग वगैरह है या कोई दर्द हो जा रहा हो तो उसका उपचार किया जाता है, हम कहते हैं कि उसको क्या फिजियोथेरेपी कराते हैं, तो उसमें एक किरण का प्रयोग किया जाता है, प्रकाश के किरण का। जी हाँ, अब इनमें से कौन से प्रकाश के किरण का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन दिया है इंफ्रारेड का, माइक्रोवेव का, यूवी का, एक्सरे का, इनमें से कोई नहीं। तो हम कहेंगे इसमें देख लीजिएगा एक्सरे का किरण तो भैया हम जानते हैं यह क्रिस्टलीय संरचना देखने के लिए किया जाता है और इसमें हड्डियों का जो स्वरूप होता है उसके लिए इसका प्रयोग किया जाता है कि हड्डी टूटी उटी है उसके लिए एक्सरे का किया जाता है।
अल्ट्रावायलेट, इससे तो हमें बचना ही है, इसका प्रयोग नहीं किया जाता, ठीक है, इससे बचना है। अगर आप इससे नहीं बचते हैं तो भैया आपके शरीर में स्किन कैंसर नामक जो बीमारी है बहुत अधिक मात्रा में होगी और ये सब चीज़ों को ध्यान रखना इसका ये कारण होता है। और इससे सुरक्षा हमें ओजोन परत जो होती है इससे सुरक्षा करती है। माइक्रोवेव, जो माइक्रोवेव जो है माइक्रोवेव का प्रयोग नहीं होता। आंसर क्या बनेगा? तो इंफ्रारेड जो है इसका आंसर बनेगा। माइक्रोवेव का जो टोस्टर वगैरह हम पकाते हैं वहाँ पर माइक्रोवेव का प्रयोग किया जाता है। अगला सवाल है कि दो समांतर प्रतिरोध वाले सर्किट का कुल प्रतिरोध 1.403 किलो ओम है, यदि एक प्रतिरोध का मान 2.0 किलो ओम है तो दूसरे प्रतिरोधक का मान क्या होगा? दोस्तों ये साइंस का क्वेश्चन है और फिजिक्स के इलेक्ट्रिक से पूछा गया है और खास करके देखें इसमें समांतर क्रम है तो हम जानते हैं कि जो प्रतिरोध है उसका दो क्रम होता है, एक होता है श्रेणी क्रम और दूसरा होता है समांतर क्रम, सीरीज और पैरेलल। सीरीज और पैरेलल, तो जब पैरेलल की बात कहा गया तो हम जानते हैं कि पैरेलल मतलब one by R equal to होता है one by R one plus one by R two. और आपको सवाल क्या पूछा गया, आपको आर की वैल्यू दे दिया है कितना 1.403 और आर वन की वैल्यू दे दिया है आपको 2.0, तो are to की वैल्यू मुझे लगता है कि आप आराम से फाइंड कर लेंगे। तो इस फॉर्मूला पर सीधा देखिए एक न्यूमेरिकल पूछा गया था सिक्सटी सिक्स बीपीएससी में, ठीक है, तो आप इस फॉर्मूले से जाएंगे तो आपको ये सारा कुछ का आंसर निकल जाएगा four point zero four point seven zero kilo ohm आपको उत्तर निकल के आ जाएगा। आप इस फॉर्मूले से इस प्रश्न को सॉल्व कर सकते हैं with the help of formula. लेकिन चीजें क्या है, जब आप इस चीज को पढ़े होंगे तो आप बिल्कुल इसको सॉल्व कर जाएंगे। अगला सवाल है गर्म करने पर अर्धचालक का प्रतिरोध। दोस्तों ये जो सवाल आया है ये भी सवाल आपके करंट से निकल के आए हैं, करंट यानी कि विद्युत धारा चैप्टर से निकल के आया है। और विद्युत धारा कह दीजिए जहां पे सेमीकंडक्टर, कंडक्टर और नॉन कंडक्टर की बात करते हैं, उसकी प्रॉपर्टीज, उसके फीचर्स की बात करते हैं, वहां से सवाल पूछा गया है, यानी कि फिजिक्स के क्वेश्चंस ये हैं। अब रही बात की अर्धचालक का प्रतिरोध क्या होता है, तो दोस्तों आप हमेशा याद रखिएगा चालक और अर्धचालक में गुण जो होते हैं अपोजिट होते हैं। चालक को गर्म कीजिएगा तो प्रतिरोध क्या होता है, बढ़ता है। अगर चालक कोई तार है, मान चलते हैं कॉपर है और कॉपर से विद्युत धारा प्रवाहित होती है, सभी लोग जानते हैं, कॉपर को गर्म कीजिएगा तो उसमें जो रेसिस्टेंस है वो इंक्रीज करेगा। लेकिन जब वहीं पर सेमीकंडक्टर की बात करते हैं, जैसे जर्मेनियम ले लीजिए, सिलिकॉन ले लीजिए, ठीक है, तो इस तरह के जो सेमीकंडक्टर हैं अगर आप जब इसको गर्म करते हैं तो इसके अपोजिट यानी चालक के अपोजिट इसका गुण ये प्रदर्शित करता है, दिखाता है। तो इसमें क्या होगा, इसमें इसकी जो प्रतिरोध है वो घटेगी, प्रतिरोध क्या होगी, घटेगी। तो ये सवाल आपको ध्यान में रखना है, यहां से प्रश्न आपके अक्सर एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। अगले पॉइंट पर बात करते हैं। अगला प्रश्न हमारा चौंतीस नंबर का प्रश्न है फैराडे स्थिरांक। जी हाँ दोस्तों, देखिए एक कांस्टेंट फिर से फैराडे स्थिरांक, और क्या है फैराडे में बोला कि इलेक्ट्रोलाइट की मात्रा पर निर्भर करता है, इलेक्ट्रोलाइट की मात्रा पर निर्भर करता है, अर्थात विद्युत अपघट्य की जो चीजें हैं जैसे बैटरी वगैरह का निर्माण होता है, या हम कहें कि द्रव के द्वारा जो आ, हम कह सकते हैं कि द्रवों के हेल्प से, ठीक है ना, आयंस के हेल्प से विद्युत धारा का जो प्रवाहन किया जाता है, इलेक्ट्रोलाइसिस की प्रक्रिया जो होती है उसमें इलेक्ट्रोड की बात कहा रहा है। दूसरा बोला इलेक्ट्रोलाइट में इलेक्ट्रोलाइट में पारित विद्युत धारा पर निर्भर करता है, और तीसरा बोला विलायक के आयतन पर निर्भर करता है या सार्वभौमिक स्थिरांक है। तो जब इसमें नाम ही बोल दिया भाई फैराडे कांस्टेंट है, स्थिरांक है, तो इतना जो ज़्यादा सोचना कहाँ है, तो भैया एक प्रकार से यूनिवर्सल कांस्टेंट होता है। फैराडे क्या है, एक प्रकार से यूनिवर्सल कांस्टेंट होता है। इतना ज़्यादा दिमाग लगाने की आवश्यकता ही इस प्रश्न में नहीं थी। प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है, ये तो बहुत सिंपल सा सवाल है सर। ये जो इकाई होती है जो कि nine point four six into ten to the power twelve kilometre के बराबर होती है, और जब किलोमीटर की बात करते हैं तो किलोमीटर से हम डिस्टेंस को मेजर करते हैं, then we can say that कि ये दूरी का एक यूनिट होता है। अगली बात कर लें, जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो कौन सी चीज़ें नहीं बदलती। दोस्त याद रखिए, जब माध्यम बदलती है और प्रकाश से एक प्रकार से वेव भी है और कण भी है तो क्या चीज़ें नहीं बदलती। ऑप्शन में आपके पास आयाम रह सकता है, तरंगदैर्ध्य रह सकता है, वेग रह सकता है, आवृत्ति रह सकता है, इनमें से सभी रह सकता है। और उसी तरह से इसने दिया है वेलोसिटी के बारे में, वेवलेंथ, आवृत्ति, अपवर्तनांक, ये सारा कुछ जो होता है इनमें से बदल जाता है, लेकिन एक चीज जो है वो नहीं बदलती। उसका उत्तर याद रखना है कि नहीं बदलने के सवाल पे फ्रीक्वेंसी जो होती है वो कभी नहीं बदलती है। मीडियम चेंज होने पर भी फ्रीक्वेंसी में कोई बदलाव देखने को नहीं मिलता है। आप पूरी तरह से इस पर इस तरीके से चीज़ों को देखें कि प्रश्न कहाँ से किस लेवल से निकाले जा रहे हैं। अगला सवाल है, विद्युत चुंबकीय तरंग का वेग क्या होता है। वेलोसिटी पूछा है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का। जब हम देखते हैं कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की वेलोसिटी के विषय में ऑप्शन दिया है three into ten to the power eight metre per second, three into ten to the power seven metre per second, six metre per second और फाइव मीटर पर सेकेंड, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें, पहला चीज चुंबकीय, जब विद्युत चुंबकीय तरंगों का वेग की बात बोल रहा है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की बात बोल रहा है, तो लाइट भी क्या है, तो लाइट भी एक प्रकार से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, ठीक है, जिसको थॉमस यंग ने भी इस बात पे चर्चा की थी, ठीक है। तो लाइट की जो स्पीड होती है वही विद्युत चुंबकीय तरंग की भी स्पीड होती है, लगभग समान होती है। तो three into ten to the power eight metre per second जो है लाइट की स्पीड के ये इक्वल होती है। अगले सवाल पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट के बाद। पहला आदमी जिसने चांद पर अपना पैर रखा था, दोस्त हम सभी लोग जानते हैं चांद पर गए थे तीन आदमी, लेकिन उतरे थे दो आदमी, ठीक है। और दो आदमी में कब गए थे, क्या चीज़ें, ये आपको ऑफलाइन में कमेंट करना है, लेकिन इसका उत्तर क्या सभी लोग जानते हैं कि सर एडविन भी गया था और एक नील आर्मस्ट्रॉन्ग भी गया था, ठीक है, एल्ड्रिन भी और नील आर्मस्ट्रॉन्ग भी गए थे। आपको उत्तर बताना है इसमें कमेंट करके किस वर्ष गए थे, ये आपको कमेंट करना है, और तीसरा व्यक्ति का क्या नाम है इसे आप ऑफलाइन कमेंट में जरूर उत्तर दीजिएगा अगर आप देखेंगे तो। उत्तर तो ये सभी लोग बता देंगे सर, नील आर्मस्ट्रॉन्ग जो थे वो पहले व्यक्ति थे जो चांद पर गए थे। अगला सवाल पूछा कि प्लूटोनियम जो न्यूक्लाइड है जैसे 94 P U two two forty four दिया है कि नाभिक में न्यूट्रॉन की संख्या। जब हम सभी लोग जानते हैं कि भाई 94 दिया है प्लूटोनियम का 242, तो 242 ऊपर में क्या है, एटॉमिक मास है, और नीचे वाला 94 क्या है, प्रोटॉन की संख्या है। तो प्रोटॉन में अगर हम इसको इसमें से घटा देते हैं तो हमारा न्यूट्रॉन की संख्या निकल जाती है लगभग चौरानवे घटाइएगा तो बारह में से चार गया आठ, आठ का ऑप्शन कहाँ है 148।
सीधा कह देंगे कि आंसर क्या होगा, 148 होगा, क्योंकि नाभिक नाभिक में दो चीज़ें होती हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, और दोनों का जो योग होता है उसे हम क्या कहते हैं, एटॉमिक मास बोलते हैं, या हम कहेंगे परमाणु भार कहते हैं। तो परमाणु भार में से अगर एक आपका प्रोटॉन दिया हुआ है तो न्यूट्रॉन आराम से निकाला जा सकता है। तो सवाल बहुत ही आसान से थे, इसे करने में कोई दिक्कत मुझे लगता है कि आपको नहीं हुआ होगा। अगला सवाल जो पूछा गया, सबसे ज्यादा सयांता विस्कस क्या होता है? देखिए विस्कस एक प्रकार से जैसे ठोस का गुण होता है फ्रिक्शन का, उसी तरह से गैस और द्रव का जो गुण होता है फ्रिक्शस फ्रिक्शन का, वही विस्कस होता है, और जिसकी डेंसिटी ज़्यादा होगी उसकी विस्कोसिटी भी क्या होगी, ज़्यादा होगी। तो सबसे ज़्यादा सयांता वाला क्या होगा, जल, वायु, खून, शहद। सबसे ज़्यादा डेंस कौन सा है, डेंसिटी घनत्व इसमें सबसे ज़्यादा किसमें पाई जाती है? तो कहेंगे अगर इस आधार पर जो शहद होती है इसका घनत्व सबसे ज़्यादा होता है, जिस कारण से ये बहुत ज़्यादा विस्कस होता है। याद रखना विस्कस का जो गुण है, विस्कोसिटी की बात करते हैं, सयांता का गुण द्रव और गैस का होता है। गर्म करने से हम याद, ये भी याद रखिएगा, जब हम गर्म करते हैं तो विस्कोसिटी क्या होती है, द्रवों का बढ़ता है कि घटता है, ये प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है, और हवा का बढ़ता या घटता है। तो दोस्तों याद रखना, द्रव का और हवा का अगर गर्म करते हैं, हीट करते हैं, तो दोनों का अपोजिट गुण प्रदर्शित करता है। यहाँ पे कंफ्यूज नहीं करना, ठीक है। बाकी चीज़ों के क्लास के लिए मेरी क्लास चल रही है बारह से डेढ़ बजे तक, आप उसमें जुड़ सकते हैं और वहां पर ऐसे ऐसे सवालों को बहुत बेहतर तरीके से विद द थ्योरी, एमसीक्यू और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ हम लोग रेगुलर जुड़े हुए रहते हैं। अगला ऑप्शन पूछा गया, दूध किसका घटिया स्रोत है? हम सभी लोग जानते हैं दूध यानी लैक्टोबैसिलस, ये सारी कहानी आप सबको पता होगा। ऑप्शन में दिया कैल्शियम का, प्रोटीन का, विटामिन का, कार्बोहाइड्रेट का, किसका घटिया स्रोत है? या आप सीधा कह दें कि दूध जो है, दूध में कौन सी चीज़ें नहीं पाई जाती है। दोस्तों दूध में कैल्शियम पाया ही जाता है, कैल्शियम नहीं क्योंकि दूध तो हड्डी जानते हैं कि दांतों के लिए और हड्डियों के लिए बहुत जरूरी है, और प्रोटीन की मात्रा बिल्कुल होती है, तो ये दोनों तो ऑप्शन में होगा ही होगा। कार्बोहाइड्रेट भी होता है, लेकिन होता क्या नहीं, विटामिन सी। अगर विटामिन सी होता, थोड़ा भी खट्टापन होगा तो दूध क्या होगी, फट जाएगी। तो यहाँ पर सीधा कहेंगे एस्कर्बिक एसिड का कोई भी मतलब नहीं बनता है। अगले ऑप्शन पे चलिए, अगला ऑप्शन बहुत ही अच्छा है। देखिए यहाँ पे आम जीवन कह सकते हैं या दैनिक जीवन में केमिस्ट्री का क्या उपयोग है, उससे संबंधित प्रश्न पूछा गया है। पहला प्रश्न यहाँ पे 42 नंबर क्वेश्चन के बाद बात पर करते हैं। तो यहाँ पर गया कि पुलिस द्वारा नशे में गाड़ी चलाने वालों की सांस जांच के लिए फिल्टर पेपर पर क्या होता है। आपने देखा होगा, और खास करके अपने बिहार में तो शराब भी बंद ही है, लेकिन अगर मान चलो कि पुलिस वाले आपसे क्या करते हैं, कहते हैं भाई फूक मारो, तो उसमें क्या चेक करना चाहते हैं वो, उसमें क्या होता है, ये हमारे आम दैनिक जीवन में इसका प्रयोग होता है। तो पूछा गया उसमें किस चीज़ का प्रयोग किया जाता है, कौन से केमिकल का यूज होता है। ऑप्शन बोला पोटेशियम डाइक्रोमेट सल्फ्यूरिक अम्ल का, पोटेशियम परमैंगनेट सल्फ्यूरिक अम्ल का, सिल्वर नाइट्रेट या सिलिका जेल का, या हल्दी का। तो वो जो रहता है पेपर, उस पेपर पर किसका प्रयोग होता है। तो याद रखना दोस्तों, जब अल्कोहल की जो कलर होती है, ठीक है, अल्कोहल में तो खास करके पोटेशियम का और सल्फ्यूरिक अम्ल का, पोटेशियम डाइक्रोमेट याद रखिएगा, पोटेशियम डाइक्रोमेट और सल्फ्यूरिक अम्ल का इसमें प्रयोग किया जाता है।
अगला सवाल है, ग्लूकोज को एथिल, 43 नंबर क्वेश्चन पे, ग्लूकोज को एथिल अल्कोहल में किस एंजाइम द्वारा बदल दिया जाता है? कौन सा एंजाइम है जो ग्लूकोज को इसमें बदल दिया जाता है? तो हम कहेंगे माल्टोज को, इन्वर्टेज का, जाइमेज का, डाइस्टेज का, इनमें से कोई नहीं। तो ग्लूकोज को एथिल अल्कोहल में किसके द्वारा, तो हम कहेंगे जाइमेज जो होता है, जाइमेज के हेल्प से इसे बदल दिया जाता है। अगली बात करें, चूने का पानी किसके द्वारा दूधिया हो जाता है? तो आप सभी लोग देखेंगे चूने के पानी में क्या कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा, और वो क्या करती है भाई, दूधिया हो जाता है। सीधा इस पे आंसर ठोक देंगे, इसे तो सब लोग जानते होंगे, ठीक है, बहुत ही आसान सा सवाल है, इसमें कोई ज़्यादा दोहराई सोचने की है ही नहीं। दूसरा, पेट्रोल तथा डीजल के अधूरे जलने से, देखो भाई ये बहुत ही हानिकारक चीज़ें उत्पन्न करता है, अगर अधूरा जला है तो ये हमारे सांसों के लिए और हमारे फेफड़ों के लिए बहुत ही हानिकारक होता है। इसमें अगर बात करेंगे तो ऑप्शन दिया नाइट्रिक ऑक्साइड नहीं सर, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड नहीं सर, कार्बन डाइऑक्साइड नहीं सर, इससे सबसे खतरनाक जो है कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है मित्र, जो दम्मा वगैरह का बहुत ज़्यादा, ठीक है, कारण होता है, फैक्टर होता है, तो मोनोऑक्साइड को ये उत्सर्जित करता है। सिर्फ यही नहीं, जो घर में अगर धुआं होता है, कच्ची लकड़ी को जलाते हैं, उस समय जो धुआं निकलती है उस धुएं में भी यही कार्बन मोनोऑक्साइड सीओ की मात्रा सर्वाधिक मात्रा में होती है, इसलिए वहां से बहुत सारे महिलाएं प्रभावित होती हैं। इसे भी आपको ध्यान में रखने की आवश्यकता होगी। अगले सवाल पर बात करते हैं। अगला सवाल आप देख लीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, एक घोल के पीएच थ्री से अगर छः बदलता है तो इसमें H प्लस आयन का मान क्या होगा? भाई तीन से सीधा छः बदल रहा है, कितने जीरो, क्योंकि पीएच वैल्यू की बात अगर हम करते हैं तीन से छः बदल रहा है तो मतलब तीन जीरो का डिफरेंस गारंटी, एक शॉर्ट व्यू में आपको बता रहा हूँ, हालांकि पूरी चीज़ जानने के लिए आप क्लास ज्वाइन कीजिए बारह से डेढ़, वहाँ मैं आपको जरूर ये सारा कुछ दिखाऊंगा। तीन जीरो जहाँ पर होगा सीधा एक हज़ार गुना हो जाएगी, ठीक है, अगर बदल रहा है तीन से छः हो रहा है सीधा एक हज़ार गुना पे चले जाइए, तीन जीरो क्यों कैसे हुआ ये सब कहानी मैं आपको क्लास में बताऊंगा। रेत और नेफ्थलीन के मिश्रण को किसके द्वारा, देखिए भैया एक सवाल यहाँ पर आया कि किसके द्वारा अलग किया जा सकता है, मतलब इसे डिवाइड करने की बात है, मिश्रण को अलग करना है तो मिश्रण के बहुत सारे नियम हैं, आधार मतलब बहुत सारे आधार हैं जिसे हम अलग कर सकते हैं। जैसे इसमें आपको ऑप्शन दिया है ऊर्ध्वपातन, सब्लिमेशन की बात का है, आसवन, डिस्टिलेशन, क्रोमेटोग्राफी, आंशिक आसवन, इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन सीधा सा देखो, नेफ्थलीन क्या होता है, नेफ्थलीन ठोस कार्बन डाइऑक्साइड कह दो या कपूर के भांति का गुण होता है, ठीक है। तो यहाँ पर रेत तो बालू सीधा कहेंगे सर ये ठोस में आ जाएगा, लेकिन नेफ्थलीन में ये गुण है जैसे कि हम कपूर को आग लगाते हैं तो सीधा किस में गैस में निकल जाता है, वैसे ही नेफ्थलीन का, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड का, ये सारे गुण उसी के होते हैं। तो ऑप्शन क्या, तो हम कहेंगे ऊर्ध्वपातन सीधा हो जाएगा, जो लिक्विड में नहीं बदल के सीधा के सीधा ये गैस में बदल जाएगा, बाकी रेत उसमें बच जाएंगे। बेंजीन में कितना सिग्मा बॉन्ड और कितना, तो हम जानते हैं सी सिक्स एच सिक्स की बात करते हैं, ठीक है, तो भाई बारह गो सिग्मा होगा और तीन गो पाई बॉन्ड होगा, सीधा आंसर देखते ही इसमें हम लगा सकते हैं। बाकी अगला ऑप्शन है यूरिया में, तो भाई यूरिया का सीधा सर यूरिया में क्या क्या हो सकता है, सी होगा, कार्बन होगा, हाइड्रोजन होगा, नाइट्रोजन होगा और ऑक्सीजन होगा, चार चीज़ें यूरिया में होनी चाहिए, ठीक है। यूरिया की बात कहा तो हम सीधा कहेंगे सी एच एन ओ की कहानी कहेंगे और आंसर सीधा इसका बता देंगे।
निम्न में कौन सा उष्मा का सबसे अधिक कुचालक है? अब अधिक कुचालक की बात कर रहा है, मतलब वो चालक नहीं होगा। सबसे अधिक कुचालक है किसका? हीट के बारे में कह रहा है कि अधिक कुचालक कौन सा होगा, ये आपको बताना है, ठीक है। इसमें कौन सा होगा? तांबा होगा, सीसा होगा, पारा होगा, जस्ता होगा, यानी में से कोई नहीं। सीधा सा उत्तर पर हम इस पर बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आयोग ने इसका उत्तर जो है सीसा माना है। आयोग ने इसका उत्तर क्या माना है? सीसा माना है। अगला सवाल फिर साइंस से, ठीक है। क्वेश्चन पूछा कि विटामिन जो रक्त के थक्का बनने में प्रभावी होता है वो कौन सा विटामिन है? विटामिन ऐसा जो रक्त को थक्का बनाने में, हम सभी लोग जानते हैं कि भैया रक्त को थक्का बनाने के लिए एक विटामिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और उस विटामिन को हम कहते हैं विटामिन के। क्या कहते हैं उसको हम? विटामिन के, क्योंकि विटामिन ए रेटिनॉल वगैरह आंखों के लिए बहुत जरूरी है। विटामिन बी हम सभी लोग जानते हैं, vitamin B one, B two, B three, ठीक है, राइबोफ्लेविन, बेरी बेरी, ये सब जो रोगों के लिए ये सब ध्यान रखना। और विटामिन डी हम सभी लोग जानते हैं, विटामिन डी हमें बहुत ही आवश्यक होता है, तो ये सब चीज़ें नहीं होगी, लेकिन रक्त को थक्का बनाने के लिए विटामिन के की आवश्यकता होगी, ठीक है दोस्तों। और आशा है, विश्वास है कि आप सभी लोग इसको अच्छे तरीके से देखे होंगे, समझे होंगे। चलिए फिर अगली कड़ी में हम इसको स्टार्ट करेंगे इक्यावन के बाद के सवालों को। चलिए ओके, तो अभी तक हम लोगों ने 51 क्वेश्चन जो है अच्छे तरीके से हमने यहाँ तक के सवालों को कर लिया। तो चलिए हम फिर इससे आगे के प्रश्नों को चलते हैं लेके कि आगे का प्रश्न किस तरीके का होगा और कैसा प्रश्न रहेगा। यहाँ तक के सवालों को हमने अच्छे से देख लिया। मित्र आपको पता है, मैं एक चीज़ और बता दूं कि आपका कमेंट में देख रहा नहीं देख रहा हूं, तो आप ऑफलाइन कमेंट में जब वीडियो आप कंप्लीट हो जाए फिर आपको जो भी परेशानी हो, जो भी चीज़ें हैं, आप उसे ऑफलाइन कमेंट में लिख दीजिएंगे। साथ ही साथ एक इन्फॉर्मेशन और मैं आपको दे देना चाहता हूं कि मैं पूरा सीरीज लेके आ रहा हूं। सिक्सटी सेवन्थ बीपीएससी का बना हुआ है, आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। ये सिक्सटी सिक्स बीपीएससी का ये जो है मैं इसको करवा रहा हूँ। फिर आपको एक, क्योंकि सिक्सटी सेवन्थ बीपीएससी दो बार हुआ था, तो जो मैंने प्लेलिस्ट में बनाया है वो जो फाइनल एग्जाम हुआ था तीस सितंबर को, तो उसका है, जो कैंसिल हुआ था उसका भी वीडियो आपका जो है वो बन के आ जाएगा। फिर सिक्सटी सिक्स हो रहा है, सिक्सटी फाइव भी, सिक्सटी फोर भी, थ्री भी, टू भी, तो इस तरह से ये पूरा सीरीज आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का एक देखने को मिलेगा। आप मेरे साथ जुड़े रहें और कम से कम इस तरीके से सारे चीज़ों को आपको एक चीज़ करने का मौका मिल जाएगा कि किस तरह से प्रश्न पूछे जाते हैं और कैसे कैसे प्रश्न आपके एग्जाम में आए हैं। इसमें सारा उत्तर जो आयोग दिया है उसी उत्तर को मैं आपको बता रहा हूं। तो चलिए फिर हम प्रश्नों के श्रृंखला में आगे चलते हैं, ठीक है। चलिए <clears throat> 51 के बाद हम चलते हैं 52 पर। 52 पर प्रश्न पूछा गया, महिला सेक्स हार्मोन क्या है? जी हाँ दोस्तों, महिला सेक्स हार्मोन के विषय में जब सवाल किया गया तो हम जानते हैं कि बहुत सारे हार्मोन्स हैं जो सेक्स हार्मोन्स के अंतर्गत आते हैं। पहला देखते हैं इसमें ऑप्शन पे ही एस्ट्रोजन है, एंड्रोजन है, इंसुलिन है, ऑक्सीटोसिन है। तो यहाँ पे जो उत्तर दिया गया वो आयोग के द्वारा जो उत्तर दिया गया दोस्तों, तो हम आयोग के उत्तर की तरफ से आगे की ओर बढ़ते हैं। तो आयोग का जो उत्तर रहा है वो एस्ट्रोजन रहा है, ठीक है। एंड्रोजन या इंसुलिन, इंसुलिन आपका हार्मोन्स की बात नहीं यहाँ पे बात करेंगे, तो ये हमारा किसके लिए, तो मधुमेह के लिए ये जिम्मेवार होता है, ठीक है। और ऑक्सीटोसिन ये सब, तो हम सभी लोग जानते हैं एस्ट्रोजन हो जाए, प्रोजेस्ट्रॉन हो जाए, ये सब जो है, ठीक है, तो महिलाओं के हार्मोन्स के अंतर्गत आते हैं। दूसरा यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फिफ्टी पे चलते हैं। इसमें क्वेश्चन पूछा गया, पार्किंस बीमारी के उपचार के विकास के लिए किसको नोबेल पुरस्कार दिया गया? जी हाँ दोस्तों, ये सिक्सटी सिक्स बीपीएससी जो है उसके अकॉर्डिंग ये सवाल पूछा गया है। तो उस समय पर किसे दिया गया था? तो उस समय दिया गया था आर्किड कार्ल, कार्लसन को, ठीक है। ऑप्शन में क्या है? आर्किड कार्लसन सीधा, दूसरा ऑप्शन था जॉन एफ एंडर्स, तीसरा था रॉबर्ट बी लफलिन और चौथा था वाल्टर कोहन, ठीक है। तो इनमें से आर्किड कार्लसन को दिया गया था उस समय पर, उसका उत्तर है ये। थायराइड ग्रंथि की खराबी किसकी कमी के कारण होती है? तो विटामिन ए है, कैल्शियम है, आयोडीन है, लोहा है, ई है। तो विटामिन ए होगा तो हम जानते हैं रेटिनॉल होता है और ये हमारे आंखों से संबंधित चीज़ों के लिए जिम्मेदार होता है, तो ये तो होगा नहीं। कैल्शियम हड्डी के लिए, दांतों के लिए आवश्यक होता है, जबकि थायराइड की बात करें तो इसमें हम सबको पता है कि आयोडीन जो है इसकी कमी से ये खराबी होती है। लोहा वगैरह एनीमिया में का जो शिकार है वो लोहा के अंतर्गत आएगा। अगले सवाल पे 55 में कह रहा है करवाहट के लिए मानव जीव का संवेदनशील क्षेत्र। देखिए ये भी विज्ञान से जुड़ा हुआ सवाल है और ये आपके बर्ड्स के बारे में पूछा जा रहा है। तो हम जानते हैं कि जीव में बहुत सारे प्रकार के बर्ड्स पाए जाते हैं जिसे हम स्वाद कलियां कहते हैं। स्वाद ग्रंथि में ये कलियां स्वाद के लिए जिम्मेदार होती हैं। कौन कौन सा भाग, जैसे हम नोक की बात कर दें तो यहाँ पे मीठे वाले, तो उसमें आपको जो प्रश्न पूछा गया कि नोक क्या होगा कि जीव का समय करवाहट के लिए, तो पीछे वाला जो भाग है, हम कहते हैं ना मुंह पर मीठा और पीछे में क्या होता है करवाहट छुपी होती है, तो करवाहट वाली चीज़ों को ध्यान में रखिएगा। अगला सवाल फिर है अट्ठावन में, किस राज्य की लघु वृत्त चित्र ली ची लूपो, देखिए ये सवाल ना करंट में पूछा गया 2020 का, उस समय की बात है। ली जो ची लूपो को दादा साहेब जो फाल्के पुरस्कार है 2020 से जीता। तो इसमें जो ऑप्शन बनेगा, ऑप्शन है मणिपुर, नागालैंड, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, इनमें से कोई नहीं। तो हम कहेंगे इसमें जो उत्तर बना था, पहला चीज जो ची लूपो जो है ये एक प्रकार की लघु वृत्त चित्र की बात करेंगे तो ये अरुणाचल प्रदेश की थी। कहाँ की थी? अरुणाचल प्रदेश की थी, वहां से इसका सवाल का जवाब बनेगा। 56 में देखिए बहुत ही अच्छा सा करंट भी क्वेश्चन पूछा गया। फिट इंडिया मूवमेंट जो हुआ था, फिट इंडिया अभियान की पहली वर्षगांठ के अवसर पर फिटनेस की डोज आधा घंटा रोज मंत्र किसके द्वारा दिया गया था? हम सभी लोग जानते हैं फिट इंडिया मूवमेंट जो 2020 के अंतर्गत था, उसका वहां सवाल करंट पूछा गया, तो ये माननीय हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा दिया गया ये मंत्र था। अगली बात करते हैं तो राजमाता विजय राजे सिंधिया के सौवें जन्म दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जारी किया। हम सभी लोग जानते हैं जो विजय राजे सिंधिया है वो पूरा एक घराना है, पूरा परिवार हम जानते हैं। तो वहाँ उस घराने का कौन सा जारी किया गया? पचास का सिक्का, पचास रुपये का नोट, सौ रुपये का सिक्का या सौ रुपये का नोट, इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखिएगा, जी हाँ, सिंधिया जी अब बीजेपी में मिल चुके हैं, तो अभी अब सम्मान तो जरूरत है ही। तो सौ रुपये का जो सिक्का है वो विजय राजे सिंधिया की जो माँ यहाँ है ना, विजय राजे सिंधिया के सौवें जन्मदिन पर, ठीक है, राजमाता, उन पर यह जारी किया गया सिक्का था सौ रुपये का। अगला उनसठ में किसी निजी क्षेत्र के बैंक के किसानों के लिए ई किसान धन ऐप किसने लॉन्च किया, किसने चालू किया था? एक्सिस बैंक ने किया था, एचडीएफसी ने किया था, आईडीआई बैंक ने किया, आईडीबीआई बैंक ने किया था, कोटक महिंद्रा या किसने? ये उस समय का करंट था, तो इसमें हम बात करेंगे एचडीएफसी ने इसको ई किसान नामक जो ऐप था उसको लॉन्च किया था।
साठ नंबर प्रश्न पर चलते हैं। साठ नंबर प्रश्न में है कि भारत ने किस शहर के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर सबसे पहले कोविड 19 परीक्षण की सुविधा प्रारंभ की। पहला चीज बोला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, भारत में सबसे पहला कौन सा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा था, क्योंकि 2020 में हम जानते हैं कोविड का काल रहा है, तो इस काल से जुड़े हुए जो करंट का प्रश्न होगा वो तो संभवतः होना ही था। तो इस तरह के तो सबसे पहले ऑप्शन दिया दिल्ली, कोलकाता, मुंबई, बेंगलुरु, ये इसमें से कौन सा। तो हम जानते हैं कि ये जो पहला स्टार्ट किया गया था वो आपका अंतर्राष्ट्रीय जो हवाई अड्डा है दिल्ली वाला, ठीक है, तो दिल्ली वाले हवाई अड्डे का किया गया था। अगले सवाल पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फिर यहाँ पर 61 के बाद में पूछा गया यहाँ पे राइफल, राफेल, राफेल ये बहुत ज़्यादा चर्चा में रही थी उस समय। राफेल हम जानते हैं विमान के बारे में। फाइटर एयरक्राफ्ट को किस वायुसेना स्टेशन पर औपचारिक रूप से भारतीय वायुसेना में सम्मिलित किया गया, यानी कि जब वो आया है राफेल, आपको पता होगा फ्रांस से, बहुत सारे चीज़ों इस यहाँ से विवाद भी हुआ था, हमारे करंट में होना लाजमी था इस तरह का सवाल। तो राफेल जो हुआ था कहाँ पर शामिल हुआ था, ऑप्शन दिया है हिंडन में, सरवासावा में, अंबाला में, अमृतसर में, कोई नहीं। तो देखिए भाई अमृतसर में इसे शामिल किया गया था, राफेल जो विमान था इसे अमृतसर में शामिल किया गया था। तो इस तरह के करंट जो हैं आपसे पूछे जाते हैं। भारत में पहली स्वदेशी एंटी रेडिएशन मिसाइल का नाम क्या है? ऑप्शन था तांडव, त्रिनेत्र, सक्षम, रुद्रम। देखिए ये करंट के क्वेश्चन है, खासी खास अगर इसमें बात करें तो ये आपके डिफेंस टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ सवाल है, जिसे हम साइंस के अंतर्गत ही रखेंगे और डिफेंस टेक्नोलॉजी डिफेंस टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ सवाल है। तो यहाँ पे पूछा एंटी रेडिएशन जो टैंक ये जो मिसाइल है उसका प्रयोग क्या नाम था, उसका नाम क्या था, तो उसका नाम था मित्र रुद्रम। क्या नाम था यहाँ ऑप्शन के अकॉर्डिंग ये जो दिया है कि इसमें रुद्रम। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड द्वारा किसे सर्व भारतीय महिला चयन समिति का अध्यक्ष चुना गया? 2020 के अकॉर्डिंग बात करें तो मिठू मुखर्जी, नीतू डेविड को, रेणु मार, मार्गरेट को, वी कल्पना, इनमें से कोई नहीं। तो उस समय जो करंट की बात करें तो नीतू डेविड जो होंगे इसके उत्तर होंगे। महिला एकल यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2020 किसने जीता था? उस समय की बात है कि एकल टूर्नामेंट को किसने जीता था, तो जब हम बात करते हैं एकल टूर्नामेंट का तो नाओमी ओसाका जो है इनका आंसर बिल्कुल सही है और बोर्ड ने भी उत्तर दिया था इसमें ए, ठीक है। तो नाओमी ओसाका को यह बहुत ज़्यादा आप देखो दो चार जो नाम है ना आपको याद रखना पड़ेगा टेबल टेनिस में, जैसे ओ ओसाका साहब जो ओसिक ओसिका साहब बोलते हैं, माफ़ कीजिएगा महिला है, ठीक है। तो इसमें पूछा गया था। अगला पैंसठ की बात करें तो चार अक्टूबर 2020 को आयोजित लंदन मैराथन में प्रथम स्थान पर रहने वाला एथलीट कौन था? 4 अक्टूबर 2020 को जो लंदन में रहने वाले हैं, जो मैराथन वहां हुआ था, ठीक है, तो उसका कौन था एथलीट? बोला इसमें एलियुड किपयोंग, शूरा किटाटा, विंसेंट किपचुम्बा या सिसे लेमा। देखिए इंटरनेशनल है, खेल खिलाड़ियों से पूछा ही जाएगा। सूरा किटाटा जो है ये प्रथम स्थान पर आए थे। 15 अगस्त 2020 को एम एस धोनी के साथ किस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की? हम सभी लोग इस दिन दुखी भी थे और उनके साथ खेलने वाले उनके बहुत ही चहेते प्लेयरों में से हम सभी लोग जानते हैं, ऑप्शन में है सुरेश रैना, हरभजन सिंह, भुवनेश्वर कुमार, रोहित शर्मा। तो भाई रोहित शर्मा, भुवनेश्वर कुमार सब तो खेल ही रहे हैं, लेकिन सुरेश रैना जो हैं उन्होंने उनके साथ ही संन्यास ग्रहण कर लिया था।
तो अगले सवाल पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 67 के पास, हाल ही में किसे नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? याद रखना ये सवाल भी 2020 के करंट अफेयर से रिलेटेड है, उस समय का सवाल पूछा गया, ये करंट नहीं है। छियासठवीं बीपीएससी की हम जब देख रहे हैं, छियासठवीं बीपीएससी क्वेश्चन का और आंसर, तो उस समय के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे उत्तर बता रहे हैं आपको। महेश भट्ट, अक्षय कुमार, अनुपम खेर, तो उस समय परेश रावल को, जी हाँ दोस्तों, परेश रावल को ड्रामा ऑफ अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। अगले पॉइंट पर बात करते हैं तो रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन का प्रमुख कौन है? 2020 की बात किया जा रहा है तो उस समय डॉक्टर जी सतीश रेड्डी जो थे वो आपके इसरो के आई जो है ना रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन, तो आपको इसरो से संबंधित जो कौन थे, जी सतीश रेड्डी थे। आपको कमेंट करके बताना है कि वर्तमान में अभी कौन है इसरो के अध्यक्ष। अगला सवाल है, किस विषय के लिए डॉक्टर बुशरा अतीक और डॉक्टर रितेश अग्रवाल को शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया? देखिए पुरस्कार में आपको व्यास सम्मान हो जाए या भटनागर हो जाए, खेल से संबंधित हो जाए, ठीक है, तो एक दो सवाल आपके पुरस्कार से पूछे ही जाते हैं, जिसमें आपको ऑप्शन में दिया रसायन विज्ञान से, भौतिक विज्ञान से, चिकित्सा से या गणितीय विज्ञान से। पहला चीज याद रखिए, भटनागर पुरस्कार जो है वो तो विज्ञान से संबंधित है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन इसमें अलग अलग चीज़ों का, तो ये डॉक्टर जहाँ लग गया है, सबसे पहले तो ये मत समझिएगा कि डॉक्टर का अर्थ नहीं, डॉक्टर तो हर सब्जेक्ट को अगर पीएचडी आप कर लेते हैं तो डॉक्टर की उपाधि ग्रहण कर ही लेते हैं, लेकिन यहाँ पे जो थे डॉक्टर रितेश अग्रवाल और बुशरा अतीक को इन्हें चिकित्सा विज्ञान में ये पुरस्कार दिया गया था। नोबेल शांति पुरस्कार 2020 के लिए किसे चुना गया? तो उस समय कहें तो विश्व खाद्य कार्यक्रम को चुना गया था। और आपको कमेंट करके बताना है कि वर्तमान में अभी 2022 के अकॉर्डिंग की बात करें तो किसे दिया गया है विश्व शांति का पुरस्कार। देखिएगा इसका आंसर आप लोग बताना है क्या होगा। 71 नंबर क्वेश्चन की बात करें तो किस भारतीय फिल्म अभिनेता को टाइम मैगजीन ने 2020 के सबसे प्रति प्रभावशाली 100 लोगों की सूची में शामिल किया है। देखिए करंट अफेयर के क्या दायरे हैं, आपको इस चीज़ से समझ में आ जाएगा कि कैसे करंट अफेयर आते हैं। तो उस समय अगर बात करें तो उसमें आयुष्मान खुराना को मैगजीन में रखा गया था, टाइम्स मैगजीन के वो फ्रंट पेज पर आए थे, वो आयुष्मान खुराना थे, ठीक है। ऑप्शन में शाहरुख खान, अजय देवगन, सनी देओल, ये सारे पुराने हिट वाले, ये नए आए हैं। आयुष्मान खुराना नए चेहरे, एक उभरता हुआ उस समय की बात की गई थी टाइम्स मैगजीन के अकॉर्डिंग। अगली बात है, हाल ही में कितने भारतीय समुद्र तटों को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन के लिए अनुशंसित किया गया? तो उस समय की बात है कि अगर हाल ही की बात कहा गया 2020 में, तो उस समय को टोटल 8 को किया गया था, टोटल 8 को ब्लू फ्लैग दिया गया था। जी हाँ, जीआई टैग और ब्लू वाटर वाला ये जो समुद्र वाला जो है ना, ये प्रश्न भी आपसे एग्जाम में पूछा जाता है, तो इस दोनों को सही तरीके से कर लीजिएगा। अगला, रामविलास पासवान जी का निधन हुआ था, हम इस बात को जानते हैं, और 2020 में कोविड के दौरान ही उनका निधन हुआ ही था। तो उसके बाद की जो सवाल है, रामविलास पासवान अपना राजनीतिक सफर किस राजनीतिक दल से प्रारंभ किए थे? तो बहुत सारे इसमें गलती भी हुआ था, सभी लोग सोच लिए लोग जनसंघ शक्ति पार्टी को उन्होंने बनाया था, इसलिए वहाँ सफ़र किए होंगे। या लगभग लोगों ने मार दिया था आंसर, जनता पार्टी भी लगा दिए थे। लोकनायक जयप्रकाश नारायण के जो वहाँ पे हम कहें बात में कि जो एक हुआ था आंदोलन, उससे ही निकले हुए लालू प्रसाद हैं, पासवान जी हैं और नीतीश कुमार जी हैं, ये सब वहीं के उसी आंदोलन से निकले हुए। लेकिन पहले जो ये थे, अगर हम बात करें तो संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी से ये जुड़े हुए थे, ठीक है। पहला सफ़र इन्होंने संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी से सफ़र जारी किया था। भारत के निर्वाचन आयोग ने कब बिहार विधानसभा 2020 के आम चुनाव के लिए प्रेस नोट जारी किया है? देखिए, बिहार से जुड़ा हुआ आपको डेट संबंधित जो फैक्ट्स है, जो डेटा संबंधित है, एक आध सवाल आपसे पूछा ही जाता है। अगर डेटा की बात करें तो 25 सितंबर 2020 को ये जारी किया गया था। अगला सवाल है कि किस 21 सितंबर 2020 को वीडियो सम्मेलन के द्वारा किस राज्य में घर तक फाइबर योजना प्रारंभ की गई थी? तो देखिए, अभी अपना बिहार जो है घर तक फाइबर योजना सबसे पहले ये लॉन्च भी कर रहा है और बिहार इसमें उस समय भी आगे था, ठीक है। अगला ऑप्शन है, क्वेश्चन पे चलते हैं 76 में, बिहार के किस राजनीतिक स्वर्गीय रघुवंश प्रसाद सिंह की पहली बार किसी लोकसभा के लिए निर्वाचित हुए थे? ठीक है, स्वर्गीय रघुवंश प्रसाद सिंह की पहली पत्नी है कि पहली बार किस लोकसभा, ऐसे ऑप्शन में है, तो कौन सा था भाई? तो ग्यारहवीं लोकसभा के लिए यहाँ पे उत्तर होगा ग्यारहवीं लोकसभा। अगला सवाल है, कॉन्टिनेंटल सिक्योरिटी डायलॉग नामक एक अनौपचारिक युद्धनीतिक समूह का निम्न में से कौन सा सदस्य नहीं है? चलो भाई, तो इसमें जो सदस्य नहीं है वो कौन सा? तो चाइना जो है वो इनमें सदस्य नहीं है, भारत है, जापान है, चीन है और ऑस्ट्रेलिया है। इसमें चाइना जो था इसमें सदस्य नहीं था। अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल करंट का ही है। सितंबर 2020 में वीडियो सम्मेलन के माध्यम से ब्रिक्स, आप जानते हैं ब्रिक्स का सम्मेलन के लिए, तो संस्कृति मंत्रियों की पांचवी बैठक में किसने भारतीय दृष्टिकोण का प्रतिनिधित्व किया था? अर्थात कहें तो ब्रिक्स सम्मेलन में भारत की ओर से किन्होंने भाग लिया था? तो इस तरह के सवाल आपके एग्जाम में करंट से रिगार्डिंग पूछे गए, तो हमें मंत्रालयों का और जो सम्मेलन होता है उस सम्मेलन में कौन भाग ले रहे हैं, इस तरह के क्वेश्चन को भी ज़्यादा टारगेट रखना पड़ेगा, तभी करंट अफेयर को हम पकड़ सकते हैं। ऑप्शन है इसमें दिया हुआ था प्रहलाद सिंह पटेल, रमेश पोखरियाल निशंक, नितिन गडकरी, रविशंकर प्रसाद, इनमें से कोई नहीं। तो हम कहेंगे उस समय की जो बात करें तो जो ब्रिक्स सम्मेलन हुआ था 2020 में प्रहलाद सिंह पटेल जो हैं उन्होंने इसका अगुवाई किया था, प्रतिनिधित्व किया था। जून 2020 में छत्तीसवां आसियान, देखिए ब्रिक्स भी पूछ लिया है और आसियान हम जानते हैं, ठीक है ना, आसियान शिखर सम्मेलन वर्चुअल कहाँ आयोजित हुआ है? वर्चुअल हुआ था, कारण था कि इस समय कोविड चल रहा था और कोविड के दौरान जो भी सम्मेलन थी उसे स्थगित ना करके एक नया रास्ता निकाला गया कि भाई बैठक है, मीटिंग ही है, तो वर्चुअली क्यों ना कर लिया जाए। तो बोला गया ऑप्शन में थाईलैंड हुआ था, सिंगापुर, इंडोनेशिया, वियतनाम, इनमें से कोई नहीं। तो 2020 में जो आसियान का हुआ था तो बोर्ड के अकॉर्डिंग हम बात करें तो उत्तर दिया गया है वियतनाम में हुआ था। अगला है ऑप्शन क्वेश्चन की देखें, और निम्न में से कौन सा ह्यूमन कैपिटल इंडिकेशन इंडेक्स 2020 में प्रथम स्थान पर रहा। भाई ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स की बात कहा गया, ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स HCI, ठीक है, इसमें सबसे पहले स्थान पे कौन रहा था 2020 में? जापान था, दक्षिण कोरिया, सिंगापुर, हांगकांग। तो हम इसमें बात करेंगे जो सिंगापुर था ये प्रथम स्थान पर रहा था। अगली बात है, अगली क्वेश्चन में हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका में ऑपरेशन ए MAGM यानी मागा कहते हैं इसको, मागा संबंधित है। ये जो करंट का क्वेश्चन था कि ये ऑपरेशन हुआ था कहाँ, संयुक्त राज्य अमेरिका में, ये क्या हुआ था? तो डोनाल्ड ट्रंप का पुनर्निर्वाचन के अभियान के लिए ये ये एक समय जो है ऑपरेशन संबंधित है। अगला सवाल है 82 का, किस अरब सागर या अरब देश ने पहला नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र प्रारंभ किया था? ये बहुत ही वीवीआई सवाल रहा था उस समय का और करंट के टॉपिक में बहुत इंपॉर्टेंट रहा था। ऑप्शन में है इराक, सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात और मिस्र। तो यहाँ पे जो आंसर बनेगा वो आंसर होगा संयुक्त अरब अमीरात जो है पहला अरब देश है जो नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र प्रारंभ किया है। 83 क्वेश्चन में चलते हैं, इजराइल से शांति समझौता करने वाला पहला अरब देश कौन था? जो इजराइल से शांति समझौता किया है तो पहला अरब जो देश है, इनमें से जो प्रश्न है पूछा गया कि मिस्र है, जॉर्डन है, बहरीन है, सूडान है या कौन सा होगा। तो इसमें अगर हम ऑप्शन की बात करें तो इसमें उस समय के अकॉर्डिंग मिस्र जो था पहला अरब देश हो गया था। अगले सवालों को लेकर चलते हैं। अगला सवाल आप देखेंगे यहाँ के क्वेश्चन नंबर आपके 84 में कि अक्टूबर 2020 से 2021 तक, जून 21 तक कि किस के किस देश को अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के संचालक मंडल, ठीक है, गवर्निंग बॉडी का अध्यक्ष बनाया गया था। यानी 2020 का अक्टूबर से लेकर जून 2021 तक जो उस पद को देखेंगे उसके लिए कौन सा देश जिम्मेवार होगा या कौन से देश को सौंपा गया था अध्यक्ष के पद के लिए। जापान होगा, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, भारत और इनमें से कोई नहीं। हम जानते हैं अगर भारतीयों को कोई बाहर में कोई इंटरनेशनल संगठन के द्वारा कोई पद अगर दिया जाता है तो वो हमारे परीक्षा के दृष्टिकोण से ज़्यादा हो जाता है और उस दृष्टिकोण से सवाल आते भी हैं, तो हमें इन सारे प्रश्नों को भी देखना पड़ेगा। तो भारत को ही ये मिला था जिम्मेवारी, ठीक है, तो याद रखना है कि भारत को मिला था उस समय, इसलिए ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। अगले देखें, सितंबर 2020 में प्रारंभ किए गए ऑपरेशन मेरी सहेली। जी हाँ दोस्तों, ये ऑपरेशन मेरी सहेली, इसका उद्देश्य क्या था, ये सवाल पूछा गया। कोई ऑपरेशन अगर लॉन्च किया गया है किसी मंत्रालय से और किसी किस उद्देश्य से, तो उसका मंत्रालय पूछा जा सकता है या आपको उसका उद्देश्य पूछा जा सकता है, उस पर आप गौर कर सकते हैं। तो ये जो पूछा गया ऑपरेशन मेरी सहेली, इसका सीधा और सीधा कहें तो ये तो आपको करंट में पता होगा, रेल रेल में महिला यात्रियों का जो सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए ये मेरी सहेली नामक ये किया गया था। विदाउट ऑप्शन इसे हम मार सकते हैं, इसको अगर आपने पढ़ा है तो। चंपारण में इंडिगो के किसानों की दशा, ठीक है, और गांधी जी का ध्यान किसने आकर्षित किया था? मतलब भाई चंपारण सत्याग्रह हुआ था 1917 में, हम सभी लोग जानते हैं, तो उनका किसने किया था? तो हम सभी जानते हैं उनको बुलावा देने वाले जो व्यक्ति थे वो राजकुमार शुक्ल थे। उनको बुलावा किस चंपारण सत्याग्रह जो 1917 में हुआ था, तो बिहार के किस व्यक्ति ने उन्हें बुलाया था? तो राजकुमार शुक्ल की बात कहा गया, आकर्षित किया।
प्राचीन महाजनपद मगध की प्रथम राजधानी कौन थी? तो भाई मगध का क्या था? मगध की राजधानी पाटलिपुत्र, वैशाली, चंपा, अंग, माफ कीजिएगा इनमें से कोई नहीं। भाई पाटलिपुत्र थी क्या? नहीं। मगध की राजधानी कहाँ थी? वैशाली, चंपा, अंग, इसमें कुछ था क्या? अंग यहाँ पर सीधा सा प्रथम राजधानी मगध का पूछा है, तो हम सभी लोग जानते हैं कि इनमें से कोई नहीं इसका उत्तर होगा। भाई मगध की राजधानी गिरिब्रज वगैरह यहाँ पर लेके चलेंगे तो यहाँ पर ये ऑप्शन में नहीं था। अगला, स्वामी सहजानंद निम्न में से किससे संबंधित है? तो हम सभी लोग जानते हैं स्वामी सहजानंद एज ए एक किसान लीडर के रूप में बहुत ज़्यादा चर्चित है और इसमें आपको देखें चर्चित थे तो इसमें ऑप्शन में है बिहार में जनजातीय आंदोलन, मजदूर आंदोलन, किसान आंदोलन और बिहार में तो हमें ऑप्शन मिल गया कि किसान के लिए ये बहुत ज़्यादा अग्रसर रहते थे, हमेशा कदम बढ़ाते रहते थे, उनके सहयोग के लिए और आंदोलन के लिए बहुत ज़्यादा जाने जाते हैं। 89 की बात करें, निम्न में से कौन सा भारत में गांधी जी का प्रथम सत्याग्रह आंदोलन था जिसमें उन्होंने सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रयोग किया था? भाई गांधी जी का सबसे पहला जो आंदोलन अगर बात करें सविनय अवज्ञा आंदोलन का, उसका भी प्रयोग किया था, तो वो भारत में पहला जो आंदोलन था उसे चंपारण सत्याग्रह का आंदोलन इसमें माना गया है। ठीक है, तो चंपारण सत्याग्रह जो 1917 का हुआ था उसमें इसे माना गया है। अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये हिस्ट्री के कुछ सवाल हैं। निम्न में से किस हड़प्पन नगर में जूते हुए खेतों का निशान? देखिए आपको हड़प्पा सभ्यता से प्रश्न जो है हम बोलते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन से दो से तीन सवाल आपको देखने को जरूर मिल सकते हैं प्राचीन भारत के अंतर्गत। इसमें खास करके एक से दो सवाल निश्चित तौर पर हड़प्पा से आपको मिलता ही मिलता है। तो कहाँ से मिला था जोते हुए खेतों का? कालीबंगा से, धोलावीरा से, मोहनजोदड़ो से, लोथल से। देखिए लोथल वगैरह से हम कहें तो यहाँ पर चावल का साक्ष्य मिला था। ठीक है, बात कहें या मोहनजोदारो वगैरह, अन्नागार वगैरह का, स्नानागार वगैरह का, बहुत सारी चीज़ें हैं अलग अलग। और सब नदी के बारे में आपको ध्यान रखना चाहिए कि कौन सी नदी आलमगीरपुर में हिंडन नदी है या कौन सी है, या कश्मीर में कौन सी नदी है, जम्मू कश्मीर वाला जो कह रही है, गुजरात में कौन सी नदी है, तो इसके सारा चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। और यहाँ से जूता हुआ खेत पूछा, कभी हो सकता है पूछ दे कि मूर्ति जो है कहाँ से मिली थी, ठीक है, या एक सिंह का गेंडा वाला जो है उसका कहाँ मिला था, या हम पूछ दिए जा, जाए इसी के अंतर्गत बहुत सारे ऐसे चीज़ हैं, ठीक है, चूड़ी कहाँ से मिली थी, तो ऐसे सवाल आपसे पूछ सकते हैं। तो हम जानते हैं कि इसमें जो मिला था जूता हुआ खेत वो कालीबंगन में मिला था। कालीबंगन यानी बंगल का मतलब चूड़ी होता है, काली चूड़ियों का शहर वहां पे कहा जाता है। जो आप डीपली पढ़ेंगे तो आपको इसका उत्तर मिल जाएगा। त्रिरत्न, त्रिरत्न या तीन रत्न जैसे सटीक ज्ञान, सटीक यानी सच्ची आस्था और सटीक क्रिया निम्न में से किससे संबंधित है? देखिए त्रिरत्न की बात कर ले तो बौद्ध धर्म, हिंदू धर्म, जैन धर्म, ईसाई धर्म, इनमें से कोई नहीं। तो ये जो ऑप्शन है इस अकॉर्डिंग से, ठीक है, चलिए अब यहाँ आपको देखना है कि त्रिरत्न या तीन सटीक ज्ञान जैसे सच्ची आस्था जो है इसमें से किससे है, तो इसमें से ऑप्शन जो बोर्ड ने माना है, बोर्ड ने कहा है कि भाई जैन धर्म की बात बोर्ड कह रहा है, हम नहीं कह रहे हैं, ये कह रहा है बोर्ड जो उत्तर दिया है, जो मैंने आपको शुरू में ही दिखाया उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर बोर्ड ने जैन धर्म की बात कहा है, ठीक है। जैसे सम्यक दृष्टि, सम्यक आचरण, सम्यक ज्ञान, ये सब हम कहानी कहते हैं, ठीक है। और वहीं अगर बौद्ध धर्म पर त्रिपिटक आप जानते होंगे, त्रिपिटक होता तो ये त्रिरत्न की चर्चा की गई थी। अगला सवाल देखते हैं, इनमें से किस शासक ने चतुर्थ बौद्ध संगति कश्मीर में आयोजित किया था? हम जानते हैं कि आजकल अशोक कहाँ रह रहे हैं भाई, आजकल अशोक हम जानते हैं कहाँ, तो काला अशोक की बात तो कनिष्क के दरबार में हम जानते हैं कहाँ रह रहा है, कनिष्क के दरबार में। तो ये चारों आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, उनका जगह कहाँ हुआ था, वर्ष कौन सा था, ठीक है, और कौन उसके अध्यक्ष थे, इस तरह के सवाल आपसे पूछे जरूर जाते हैं। पंचानवे नंबर क्वेश्चन को देखें, कौन सा मध्यकालीन भारतीय साम्राज्य व्यापक स्तर पर स्थानीय स्वशासन के लिए प्रसिद्ध था? देखिए स्थानीय स्वशासन जो हम आज कहते हैं, जो चुनाव हमारे ग्रामीण में या स्थानीय स्वशासन है, ठीक है, तो स्थानीय स्वशासन के जनक वगैरह कौन है तो वो आपको तो पता ही होगा, ठीक है, जो आधुनिक भारत में। लेकिन अगर प्राचीन भारत की बात करें तो सबसे पहले भारत में, दक्षिण भारत में, और दक्षिण भारत का चोल साम्राज्य जो है वो स्थानीय जो स्वशासन है उसके लिए बहुत ज़्यादा नामी था। अगला बात करें तो परमाणु सिद्धांत का प्रतिपादन, इससे मतलब अभी तो परमाणु डाल्टन वगैरह हम लोग तो कह के निकल जाते हैं, लेकिन हमारे महर्षि जो हमारे भारतीय ही थे, तो जो महर्षि जो थे उन्होंने परमाणु के बारे में सबसे पहले दिया था और उनका जो नाम है इसमें ऑप्शन दिया है योग, न्याय, सांख्य, दर्शन या वैशेषिक। परमाणु सिद्धांत का प्रतिपादन किस में है? तो वैशेषिक दर्शन में जो है, वैशेषिक दर्शन में, ठीक है, जैसे योग का बोलते हैं पतंजलि है, ठीक है ना, न्याय के गौतम हैं, ठीक है, सांख्य के कपिल हैं, उसी तरह से वैशेषिक जो दर्शन है यहाँ से सवाल पूछा गया था। तो ये दर्शनों का आपको ध्यान रखना है कि किसमें परमाणु सिद्धांत है, ठीक है। चलिए अगला सवाल है, किस दिल्ली सुल्तान ने रक्त एवं लौह की नीति को अपनाया था? देखिए यहाँ ये जो प्रश्न है ये आपके मध्यकालीन भारत से है और खास करके दिल्ली सल्तनत से है, ठीक है। तो दिल्ली सल्तनत जैसे कि हम स्टार्ट करते हैं कहाँ से, तो गुलाम वंश से स्टार्ट करते हैं, ठीक है, गुलाम वंश से स्टार्ट करते हैं तो पांच वंशों का जो है गुल खिला दे तू साला, लास्ट में हम कहते हैं लोधी वंश, वहां तक से भी सवाल आपको निकल के आ रहा है तो वो देख लेना है। और मध्यकालीन भारत के अंतर्गत आप जाते हैं तो आपको मुगल और ये, ठीक है, तो दिल्ली सल्तनत, यहाँ से सवाल आपके बिल्कुल बनते हैं। तो लौह और रक्त की नीति जो अपनाया गया था वो बलबन के द्वारा अपनाया गया था। अगला सवाल देखते हैं, तो अगला सवाल क्वेश्चन कहा जा रहा है कि यहाँ पे पिट्रा ड्यूरा, ठीक है, परचिनकारी कहते हैं, पिट्रा ड्यूरा निम्न में से किससे संबंधित है? देखिए यहाँ पर बात करें पिट्रा परचिनकारी या पिट्रा ड्यूरा, ये एक प्रकार की क्या थी, सबसे पहले इस पर हम बात करते हैं तो ये मीनारों में एक टेढ़ी दीवार बनाना जो है ये इससे संबंधित है। मीनारों पर टेढ़ी दीवार जो बनाए जाते थे उससे संबंधित है, यानी कि हम बात करें आर्ट एंड कल्चर से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड कह सकते हैं। निम्न में किस मुगल शासक ने है ना चित्रकारी के लिए कारखाने बनवाए थे, कौन से ऐसे मुगल शासक? तो मैंने कहा दिल्ली सल्तनत एक इंपॉर्टेंट है और मुगल शासक जो है, मुगल शासकों का आप उसको स्टार्ट करिएगा बाबर से लेके और अंतिम आप जब तक भारत आज़ाद नहीं हो जाता, ठीक है, या आप बहादुर शाह जफर जो अंतिम शासक हैं वहां तक में आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर जो है खास करके देखें चित्रकारी के लिए यहाँ पे जो कारखाने बनवाए गए थे, ऑप्शन जो दिया गया है इसमें बोर्ड के द्वारा जो आंसर दिया गया है वो बोर्ड का, क्योंकि मैं टोटल आंसर बोर्ड का दे रहा हूँ, मैं अपना कुछ भी आंसर इसमें नहीं लगा रहा हूँ अभी, ठीक है। तो अकबर जो थे इन्होंने दिए थे, ये बोर्ड बा, बात कर रहे हैं बोर्ड के अनुसार। बंगाल में द्विशासन प्रणाली किसके द्वारा लागू किया गया था? तो भाई बंगाल को जीतने वाला भी और सब जानते ही हैं कठपुतली बनाकर उसने जीता था, तो भाई किसे? तो रॉबर्ट क्लाइव को माना जाता है, ठीक है। भारत बंगाल की बात करते हैं तब। अगला है ऑप्शन, इनमें से किसने अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में आयोजित, शिकागो का सम्मेलन कौन भूल जाएगा भाई, ठीक है। 12 जनवरी को कौन भूल जाएगा, राष्ट्रीय युवा दिवस को कौन भूल जाएगा? तो हम जानते हैं कि भाई शिकागो सम्मेलन जो हुआ था उसमें स्वामी विवेकानंद जी जो थे उन्होंने ही भाग लिया था। उन्नीस सौ तेईस में स्वराज पार्टी का, तो हम सभी लोगों को पता होगा स्वराज पार्टी। देखिए यहाँ पार्टी संबंधित भी सवाल आपसे पूछे गए हैं। क्या महात्मा गांधी जी नहीं, महात्मा गांधी ने किसी भी पार्टी का यहाँ गठन नहीं किया गया था, एकदम पूरी तरह से देख लेंगे, यहाँ कोई पार्टी का नाम नहीं दिया गया है। वल्लभ भाई पटेल जी नहीं, महात्मा गांधी भी नहीं होगा, और बी आर अंबेडकर नहीं, तो कौन कौन? तो सी आर दास यानी कि और कौन, मोतीलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू के पिताजी, इन्होंने उन्नीस सौ तेईस में स्वराज पार्टी कांग्रेस के अंदर ही इन्होंने अपना एक अलग पार्टी तय किया था। अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं, एक सौ एक नंबर प्रश्नों की ओर। क्वेश्चन कह रहा है प्रसिद्ध नाटक नील दर्पण, जी हाँ नील दर्पण जो नील के किसानों की जो खेती हो रही थी, ठीक है, जो जबरन जो खेती कराई जा रही थी अंग्रेजों के द्वारा, उस पर जो सवाल उठाया गया था उसके माध्यम से इसमें विरोध किया गया था। तो जो नील दर्पण है जिसमें इंडी इंडिगो की खेती करने वाले किसानों का जो बैंगनी रंग दमन चित्रण किया गया, रचना किसने की थी? तो नील दर्पण की रचना किसने की थी? शरद चंद्र चटर्जी, रविन्द्रनाथ टैगोर, बारीन्द्र घोष, दीनानाथ। देखिए यहाँ पे रविन्द्रनाथ टैगोर वगैरह तो होगा नहीं, चटर्जी साहब भी नहीं होंगे, क्योंकि रविन्द्रनाथ टैगोर गीतांजलि याद रखिएगा उन्नीस सौ तेरह में इन्हें नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया था साहित्य के क्षेत्र में, और भारत के प्रथम व्यक्ति हैं जिन्हें नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया है, ठीक है। तो ये सब ध्यान रखना है। और बारीन्द्र कुमार घोष भी नहीं थे, तो ऑप्शन क्या होगा अगर हम बात करें तो नील दर्पण का दीनबंधु मित्र जो हैं ये इसके आंसर होंगे। तो इस तरह के सवाल हम आपके कोई कमेंट नहीं ले रहे हैं, आपको पूरा का पूरा आपको देखने को मिलेगा। और मैंने क्या कहा कि टोटल प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैं आपको करवाऊंगा। सिक्सटी सेवन्थ हो चुका है, प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिएगा। सिक्सटी सिक्स हो रहा है, सिक्सटी सेवन्थ का एक और एग्जाम हुआ था उसको भी करवाऊंगा, फिर सीडीपीओ का जो एग्जाम हुआ था वो भी कराऊंगा। अर्थात मैं आपको ये कह दूं कि बीपीएससी के द्वारा जितने भी परीक्षाएं आयोजित की गई है सिविल सर्विसेज का, मैं कोशिश करूंगा कि हर सिविल सर्विसेज का टोटल पेपर आपको शॉर्ट समय में एक बार में टोटल का टोटल बोर्ड के द्वारा दिया गया जो उत्तर है उसको मैं आपको करवा दूं, जिससे आपको आपकी तैयारी करने में पूरी तरह से सहूलियत हो जाएगा और आप अपने प्रश्नों के लेवल और कहां से कितने प्रश्न आ रहे हैं, किस तरह के प्रश्न आ रहे हैं, उसका मूल्यांकन करने में आपको सहूलियत होगी।
चलिए नमस्कार दोस्तों, यहाँ तक हमने बहुत अच्छे तरीके से देखा और 101 क्वेश्चनों को सॉल्व किया। चलिए फिर से और जो उनचास क्वेश्चन बाकी हैं उसे भी देखेंगे। अर्थात अभी जो हम लोग कर रहे हैं 66 बीपीएससी का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछा गया था बीपीएससी के द्वारा, उसको हम सॉल्व कर रहे हैं और वो जो आंसर है आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये सेट नंबर जो है बी, और इसमें अगर हम देखें तो जो आयोग ने उत्तर जारी किया था उसके अकॉर्डिंग हम आपको आंसर बताते हुए जा रहे हैं, जिससे आपको मूल्यांकन करने में थोड़ा सा सहूलियत हो जाएगी कि किस सेक्शन से कितने प्रश्न आ रहे हैं। तो चलिए, आपके कमेंट को हम मित्र नहीं देख पा रहे हैं, इसलिए नहीं क्योंकि अभी हमें जल्दी से उसको सॉल्व करना है। उसके बाद आपके मन में कोई संशय, कुछ क्वेश्चन हो तो आप उसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेंगे, ठीक है। और इसी तरह से एक बात और ध्यान रखिएगा, इसी तरह से ये चीज़ें जो है अभी आगे जारी रहेगी। 65 बीपीएससी का भी लेके आएंगे, चौंसठवीं का लेके आएंगे, ठीक है। फिर कुछ सीडीपीओ का कैसा पूछा गया, यानी कि प्रीवियस ईयर का जो सीरीज है उसे हम पूरा का पूरा करेंगे, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। इससे पहले सिक्सटी सेवेंथ वाला मैं करवा चुका हूँ, उसे आप जरूर जाकर देख लें। तो चलिए दोस्तों, जो हम लोग क्वेश्चन कर चुके थे, क्वेश्चन हम लोगों ने 101 तक किया था और आज फिर इससे हम जो है 101 से फिर आगे की ओर बढ़ते हैं। 101 के बाद हम क्वेश्चन को लेके चले, ठीक है। तो यहाँ से 102 नंबर प्रश्न में अगर हम देखते हैं तो 102 में है कि 1760 का प्रसिद्ध वांडीवास का युद्ध अंग्रेज और किसके खिलाफ हुआ था। अंग्रेज ने लड़ा था, तो हम सबको पता है कि वांडीवास का जो युद्ध हुआ था वो अंग्रेज और फ्रांसीसी के बीच में हुआ था। किसके बीच में हुआ था? अंग्रेज और फ्रांसीसी के बीच में हुआ था। तो इसका आंसर ए बनेगा। फिर अगला 103 पर कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने भारत में पृथक निर्वाचक मंडल का आरंभ किया। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही बड़ा सवाल है और ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि अलग से निर्वाचक मंडल का जो ये एक स्टार्ट हुआ था, पृथक निर्वाचक मंडल का आरंभ किस एक्ट के द्वारा हुआ था। और ये आपका क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे दिया है ऑप्शन में सत्रह सौ तिहत्तर, अठारह सौ तैंतीस, सत्रह सौ चौरासी या उन्नीस सौ नौ। तो देखिए यहाँ पिट्स इंडिया एक्ट वगैरह होगा नहीं, सत्रह सौ तिहत्तर रेगुलेटिंग एक्ट में बहुत सारी चीज़ें हुई थी, उसका नहीं होगा। यहाँ जो स्टार्ट हुआ था हमको कहते हैं उसको उन्नीस सौ नौ का कौन सा अधिनियम, तो भाई उन्नीस सौ नौ रेगुलेटिंग एक्ट नहीं था, भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ के अंतर्गत हुआ था। अगला सवाल एक सौ चार पर चलते हैं। सवाल कह रहा है, इस प्रश्न को अगर देखेंगे तो अठारह सौ इकतीस में बुद्धो भगत के नेतृत्व में कोल विद्रोह जो हुआ था वो किस क्षेत्र में हुआ था। जी हाँ दोस्तों, हम जानते हैं ये सवाल जो पूछा क्या कच्छ, कच्छ मतलब गुजरात में, जी नहीं, ये जो बुद्धो भगत वाला जो हुआ था हम जानते हैं, ये जो बुद्धो भगत और जतरा भगत ये सब जो कहते हैं ये एक प्रकार का जनजातीय विद्रोह था और जनजातीय क्षेत्र में हुआ था। तो क्या कच्छ में हुआ था, पश्चिमी घाट में या सतारा में, सतारा महाराष्ट्र का, या पश्चिमी घाट की ओर लेके चले जाते हैं वहाँ का नहीं था। ये हम कहेंगे भैया पहले बिहार ही था और बिहार में कह सकते हैं सिंहभूम जिला, जी हाँ जो झारखंड में भी पड़ जा रहा है, तो वहाँ का ये था। अगला है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया। ये बहुत ही आसान सा सवाल है कि बिहार का नेतृत्व पूछा जा सकता है, दिल्ली का नेतृत्व किसने किया, लखनऊ से किसने किया, झांसी से किसने किया। तो इस तरह की चीज़ों को आप जरूर देखेंगे, इतिहास के सवालों में बहुत बार पूछा जाता है। जैसे नाना साहेब है, तात्या टोपे, मौलवी अहमदुल्ला ईटीसी। तो हम जानते हैं कि भैया ये सबसे बूढ़े व्यक्ति वीर कुंवर सिंह ने बिहार के लिए लड़ा था और नेतृत्व किया था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का। अगला सवाल एक सौ छह पर चलते हैं, जनजाति और जिले के निम्न जोड़ों में से कौन सा जोड़ा सही है।
नहीं है, ठीक है, जोड़ा बोला सही नहीं है। जैसे जनजाति है और जनजाति कहाँ निवास करते थे उसके आधार पर प्रश्न बीपीएससी ने पूछा था। जैसे ऑप्शन में दिया है संथाल बांका में, जी हाँ दोस्तों संथाल जो है वो बांका जिला में रहते थे, ठीक है, और उनका ये जिला बिल्कुल सही है। अगर हम देख, दूसरा देखते हैं तो मुंडा जमुई, जी नहीं मुंडा जो है यहाँ जमुई में नहीं, जबकि झारखंड का जिला होना चाहिए था, जबकि जमुई क्या है बिहार से संबंधित है, ये नहीं होगा, ठीक है, ये जोड़ा सही नहीं है। उराव सुपौल बिल्कुल सही है, खर, खरवार भागलपुर में सही है, लेकिन यहाँ पे आंसर क्या मुंडा जो होगा वो गलत होगा, ये झारखंड का जिला होना चाहिए था, बिहार का जिला नहीं होगा। अगला सवाल है बिहार राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र की तुलना में समस्त वन क्षेत्र का प्रतिशत क्या है? तो भाई वन क्षेत्र का प्रतिशत में बात करते हैं तो 7.27, 6.87, 3.21 और 12.77। देखिए अगर करीब करीब पर भी जाते हैं तो भी इसका उत्तर गलत है, यानी कि ई ऑप्शन इसको लेकर आयोग जा रही है क्या, इनमें से कोई नहीं इसका आंसर है, ठीक है, उस समय के अकॉर्डिंग। अगले सवाल पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर 108 पर कि निम्न में से किस जिले में बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? जी हाँ दोस्तों, बिहार का केवल एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान जो है यहाँ पर बोला गया है स्थित है। ऑप्शन में दिया था नालंदा, भागलपुर, पश्चिमी चंपारण और पूर्वी चंपारण। याद रखिएगा जब भी बात कर दे, ठीक है, तो जो एकमात्र जो राष्ट्रीय उद्यान है वो हमारे पश्चिमी चंपारण में है। जी हाँ दोस्तों, पश्चिमी चंपारण को बिल्कुल अच्छे तरीके से ध्यान रखिएगा और साथ में आपको कमेंट करके बताना है कि पश्चिमी चंपारण में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। अगला सवाल है कि निम्न हिमालय पर्वत श्रेणियों में किस पर्वत श्रेणी को अटल टनल पार करती है? भैया कौन सा अटल टनल को पार करती है, ये सवाल आपसे पूछा गया था। तो पश्चिमी पीर पंजाल जो श्रेणी है वही अटल टनल टनल जो है उसको तो पार करती है। अगला सवाल है भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से जापान का, तो हम जानते हैं जापान का जो है द्वीप पर ही बसा हुआ शहर है, ठीक है, जापान अर्थात टोक्यो की बात कर लें, टोक्यो वहीं की राजधानी, तो वो जो द्वीप है वो होन्सू द्वीप है। आंसर बी के साथ हम चलेंगे, उसका आंसर क्या बनेगा, होन्सू द्वीप दिया। फिर अगला है कि ग्रीनलैंड निम्न देशों में से किस देश का भाग है? डेनमार्क का, फिनलैंड का, कनाडा का, यूनाइटेड किंगडम का, किसका भाग है? तो भाई ग्रीनलैंड जो है वो डेनमार्क का यहाँ पर बोला भाग है। ऑप्शन के अकॉर्डिंग जिसको आयोग ने दिया है उस अकॉर्डिंग सीधा हम आंसर आपको बता दे रहे हैं। अगला 111 यानी 2018 दिसंबर के अनुसार विश्व के निम्न देशों में से किस देश में सबसे अधिक भारतीय आबादी है? कहां पर सबसे ज्यादा भारतीय आबादी या निवास करती है, इस तरह के सवाल पूछा गया 2018 के रिपोर्ट के अनुसार, यानी कि आपको एक करंट डेटा भी पूछा जाता है, उस डेटा के अनुसार अमेरिका, जी हाँ यूएसए में सबसे ज्यादा भारतीय वहां निवास करते हैं, ये इसका उत्तर बनेगा। अगला सवाल को लेकर चलते हैं, निम्न देशों में से किस देश में 2019 में सालाना सबसे अधिक सोना का उत्पादन, देखिए करंट अफेयर का सवाल है और करंट अफेयर वाकई में बहुत बेहतर आता है। आपको करंट अफेयर मोटा मोटी अगर हम बात करें तो एक एवरेज में तो आपको 30 से 35 तक के करंट अफेयर आएंगे और इसलिए करंट अफेयर पे पकड़ बनाना बहुत जरूरी है। तो आप बिहार अड्डा से जुड़कर करंट अफेयर की तैयारी कर सकते हैं, कुछ बुक्स वगैरह का सहायता से तैयारी कर सकते हैं, नोट्स बना के सहायता से कर सकते हैं, लेकिन करंट अफेयर की तैयारी करना बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसमें बहुत बड़ी भूमिका निकाल निभाती है ये आपके परीक्षा में, ठीक है, तो इसे आप जरूर अच्छे से पढ़ें। अगर दो के अनुसार पूछा गया था तो उस समय चाइना जो थी ना, चाइना सबसे अधिक सोना का उत्पादन किया था। ठीक है, अगले सवाल पर चलते हैं। अगला सवाल है निम्न में से किस महाद्वीप में सबसे अधिक, ठीक है, देश है? तो यहाँ ऑप्शन में यूरोप, एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर आयोग ने उत्तर दिया है अफ्रीका के अंतर्गत। ठीक है, 2011 के जनगणना अनुसार देखिए जनगणना से एक सवाल बिल्कुल रहेगा, याद रखिएगा जो आपके सेंसस होते हैं और खास करके जो लेटेस्ट सेंसस होते हैं, तो जो लेटेस्ट है 2011, यहाँ से प्रश्न आपको अक्सर पूछा जाएगा, चाहे घनत्व हो जाए, बिहार के संदर्भ में हो जाए, देश के संदर्भ में हो जाए या शिक्षा दर हो जाए। ठीक है, बहुत सारी चीज़ें जो है आपसे पूछा जाएगा। इसमें पूछा कि आबादी का प्रतिशत उसकी कुल आबादी के तुलना में सबसे अधिक कहाँ पर है? तो भाई भारत के किस राज्य में आदिवासियों की जनसंख्या के बारे में पूछा गया, तो मिजोरम जो होगा इसका सही आंसर होगा। अब अगला प्रश्न पूछा, कॉफी उत्पादक क्षेत्रों में से कौन सा क्षेत्र कर्नाटक में नहीं है? इनमें से कौन सा ऐसा क्षेत्र जो है वो कर्नाटक में उपस्थित नहीं है? चिकमंगलूर कर्नाटक का इलाका है, कुर्ग कर्नाटक का है, बाबर बुदनगिरी कर्नाटक का है, लेकिन पुलनेजा ये पहाड़ी है। भैया पुलनेजा पहाड़ी, अगर पुलनेजा की बात करें तो ये वहां पर उपस्थित नहीं है। भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से भारत के निम्न जिलों में से कौन सा जिला सबसे बड़ा है? भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से पूछा गया। ऑप्शन में दिया है लेह, कच्छ, जैसलमेर, बाड़मेर या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिया है बोर्ड के अनुसार, बोर्ड ने इसे लेह माना है। हालांकि एक दृष्टिकोण से यह भी था कच्छ जो है बड़ा जिला हम लोग कह देते थे, लेकिन इसको आयोग ने अब इसे लेह माना है, लेह लद्दाख। जी हाँ दोस्तों, लेह लद्दाख जो यूनियन टेरिटरी जो है, ठीक है ना, तो उसके बारे में पूछा है। अब अगला सवाल है 117 का, भारत के किस राज्य में वन्य जीव अभ्यारण्य सबसे अधिक संख्या में, भारत का कौन सा राज्य है जहां पर वन्य जीव अभ्यारण्य, उस समय की बात, अभी का करंट डेटा कुछ और होगा, तो उस समय के अनुसार जो था महाराष्ट्र में अधिक था, ठीक है, उस समय के अनुसार महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा था। अगला है कि बिहार में प्रवाहित होने वाली निम्न नदियों में से उत्तर की ओर प्रवाहित होने वाली नदी कौन सा है? बागमती, कमला, कोशी, गंडक। तो भैया इसमें एक जो बात है, इसमें ऑप्शन क्या ई के साथ चलेंगे, उत्तर की ओर प्रवाहित होने वाली नदियों में से आपसे प्रश्न पूछा गया है, उत्तर की ओर कौन प्रवाहित होती है ये सवाल, तो ऑप्शन क्या है ई के साथ आगे की ओर बढ़ेंगे। अगला सवाल जो पूछा गया, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारत का तेरहवां प्रधान बंदरगाह किस राज्य में स्थापित किया जाने वाला है? यानी कि 66 में पूछा था तेरहवां प्रधान बंदरगाह किस राज्य में स्थापित किया जाना था। तो हमको पता होना चाहिए कि जब यह बंदरगाह की बातें कर रहा है तो कोई ना कोई समुद्र के किनारे वाला राज्य होगा। तो ऑप्शन है केरल, गुजरात, महाराष्ट्र और तमिलनाडु। अगर हम यहाँ पर देखें तो सभी समुद्र से घिरे हुए राज्य हैं। तो इसमें जो बंदरगाह होगा वो जो स्थापित करने का श्रेय है वो कहाँ पर स्थापित किया गया था उस समय, तो महाराष्ट्र में किया गया था। अगले पॉइंट पर चलते हैं, निम्न राज्यों में से कौन सा राज्य भारत में सर्वाधिक सौर ऊर्जा का उत्पादक है? सर्वाधिक सौर ऊर्जा का जो उत्पादक है इनमें से कौन सा राज्य होगा? जो खास करके सौर ऊर्जा मतलब बिजली का उत्पादन जो कर रही है, तो सबसे ज्यादा जो सौर ऊर्जा का उत्पादन कर रही है उस समय के अकॉर्डिंग वो कर्नाटक था।
अगला है खनिज और जिले के निम्न जोड़ों में से कौन सा जोड़ा सही है, मतलब खनिज उत्पादक और उस स्थान में से कौन सा जोड़ा सही है। ऑप्शन दिया है लाइमस्टोन कैमूर में, माइका भागलपुर में, क्वार्टाजाइट मधुबनी में या ले, लेड जिंक गया में कौन सा उपस्थित। देखिए लेड जिंक की गया या मधुबनी क्वार्टाजाइट नहीं होगा, माइका भागलपुर नहीं होगा, लेकिन लाइमस्टोन जो था वो कैमूर में, ये बिल्कुल आंसर सही होगा। बाकी ये क्या है, एक दूसरे का अपोजिट वाला यहाँ पे उत्तर दे दिया था, जिस तरह से ये गलत हो जाएगा, क्योंकि मैं इसका पूरा डिस्क्राइब नहीं कर रहा हूं, सिर्फ आपको आंसर बता रहा हूं, डिस्क्रिप्शन किसी और दिन देखेंगे। अगला है इसमें 125 में बिहार के निम्न प्रशासनिक विभागीय जोड़ों में से किस जोड़े से गंगा नदी नहीं बहती है। आपसे प्रश्न पूछा गया कि कौन से इलाके से गंगा नदी नहीं बहती है, तो बिहार स्पेशल के प्रश्नों में ये आपके आएंगे ही आएंगे, ठीक है। जो नदियां हैं, पहाड़ है, पर्वत है और खनिज लवण है, ये सारी चीजें प्रश्न आपसे पूछी जाती है। बोला दरभंगा, मुंगेर, पूर्णिया, भागलपुर, तिरहुत, सारण, कोसी, मगध। गंगा नहीं बहती है तो भैया कोसी है तो यहाँ पर मगध जो है यहाँ गंगा नहीं बहती का सेंस, क्योंकि दरभंगा मुंगेर, मुंगेर से गंगा बहती ही बहती है। पूर्णिया की बात करें भागलपुर से बहती ही है, तिरहुत सारण बिल्कुल, लेकिन कोसी जो है कोसी बहती है, ना कि वहाँ पर बात करेंगे, ठीक है। अगला, उद्योग और स्थान के निम्न जोड़ों में से कौन सा जोड़ा सही है। देखिए उद्योग और उससे जुड़े हुए स्थान से जुड़ा हुआ प्रश्न आपसे पूछा गया कि उद्योग हो जाए और स्थान हो जाए तो कौन सा जोड़ा सही है या नहीं है। अगला बोला कि ऑयल रिफाइनरी, जी हाँ आप जानते हैं कि बिहार की अगर ऑयल रिफाइनरी की बात करें तो बरौनी, बेगूसराय जिले का एक बरौनी इलाका जहां हमारा घर भी पड़ता है बरौनी में, वहां ये बिल्कुल सही है, बिल्कुल है। वहीं पर सीमेंट जो है बंजारी में बिल्कुल सीमेंट भी, फर्टिलाइजर जो है भैराही में, और खास करके और अभी और करंट में याद रखिएगा फर्टिलाइजर बरौनी में भी स्थापित हो चुका है, पहले भी स्थापित था, वो अभी स्टार्ट हो चुका है कार्य, तो ये भी सही है। और खासकर में इसमें बरौनी भी ऐड कर लीजिएगा फर्टिलाइजर के विषय में, ठीक है। कोको कोला की फैक्ट्री भी बरौनी में ऐड कर लीजिएगा। लेकिन यहाँ पे बोला रेल डिब्बा और अभियांत्रिकी भागलपुर में, रेल डिब्बा यहाँ भागलपुर में नहीं सहरसा वगैरह में स्थापित किया गया है, ये आपको ध्यान में रखना चाहिए था। तो यहाँ पे ध्यान रखना है कि चाहिए क्या था, ये तो एग्जाम हो चुका है। अगला सवाल देखिए 124 में प्रश्न पूछा है बिहार के निम्न जिलों में से किस जिले में ही पीडमोंट स्वयं मिट्टी जो है पाई जाती है। पहला चीज पीडमोंट जो है मिट्टी पाई जाती है, ये आपसे प्रश्न पूछा है मधुबनी में, भागलपुर में, पश्चिमी चंपारण में, सीतामढ़ी में कौन सा। देखिए यहाँ जहां जहां गंगा बह रही है तो ये तो ऑप्शन में होगा नहीं, ठीक है, ये तो ऑप्शन में बनेगा नहीं। तो क्या पीडमोंट मिट्टी जो होती है, जो पश्चिमी चंपारण का इलाका है, जो सबसे ऊपर का इलाका बिहार में चले तो सबसे ऊपरी इलाका एक कॉर्नर पर, वहां पर ये चीजें सही होगी। अगले पॉइंट पर चलते हैं, नेक्स्ट पॉइंट को देखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। छब्बीस एक सौ छब्बीस में वर्ष 1632 में बिहार के पटना शहर में कौन सी कंपनी ने अपनी फैक्ट्री स्थापित की थी? तो याद रखना कि अगर जब आपको कंपनी, विदेशी कंपनी के विषय में पूछा गया और खास करके 1632 जब वर्ष दे दिया गया तो हम जानते हैं यूरोपीय कंपनी बहुत सारी आई थी, जिसमें हम अमेरिका, ये अमेरिका कहते हैं अंग्रेज के लिए ईस्ट इंडिया कंपनी हो जाए, डच हो जाए, डेनिश हो जाए, स्वीडिश हो जाए, फ्रांसीसी हो जाए, ये सारी कंपनियाँ आई थी और धीरे धीरे सबने स्थापित किया था। लेकिन जब उन्नीस सौ सोलह की बात आ जाती है, इसमें डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने, ठीक है, पटना में, इसे पटना शहर में इन्होंने स्थापित किया था। अगला है, निम्न में कौन सा विकेंद्रीकरण का वैशिष्ट्य नहीं है? विकेंद्रीकरण का जो वैशिष्ट्य है वो नहीं है स्वायत्तता, लोक सहभागिता, स्थानीय समुदाय में आत्मविश्वास को नहीं जगाना और स्थानीय समुदाय को सशक्त बनाना। विकेंद्रीकरण का अर्थ है जो पावर है सबके बीच में बांट देना, ठीक है। तो भैया जागरूक बनाओगे, सशक्त करोगे तो ये बिल्कुल सही है। लोक सहभागिता सभी का सहयोगी होना बिल्कुल सही है। और स्वायत्तता स्वयं का शासन जो है वो, स्वायत्तता जो है वो होना चाहिए, लेकिन अगर समुदायों को आत्मविश्वास नहीं दिलाओगे तो ये क्या होगा, विकेंद्रीकरण का उदाहरण नहीं होगा। अगला सवाल है एक सौ अट्ठाईस में, ब्रिटिश शासनकाल में संविधान के विकास में कौन सा कानून ऐतिहासिक नहीं था? ऐसा कौन सा कानून था जो ऐतिहासिक नहीं था, उसका कुछ ज़्यादा प्रभाव देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। आपको कम से कम ये याद रखना पड़ेगा, जो पॉलिटी पढ़ते हैं तो पॉलिटी का जो ऐतिहासिक घटनाक्रम है वहां से सवाल अक्सर पूछे जा रहे हैं, उस पार्ट को आपको ध्यान से पढ़ना है। जैसे कि सोलह सौ चौंसठ से हम जब स्टार्ट करते हैं, ठीक है, सोलह सौ चौंसठ, सत्रह सौ का रेगुलेटिंग या सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट या एक्ट ऑफ सेटलमेंट की बात कर लेते हैं, या अठारह सौ छियानवे का एक्ट हो जाए, उन्नीस सौ दो का हो जाए, फिर वहाँ से उन्नीस सौ नौ का, उन्नीस सौ उन्नीस का, ठीक है, इस तरह के जो एक्ट हैं, जो कानून है, उसको एक एक करके आपको पढ़ना चाहिए। इसमें बोला रेगुलेटिंग एक्ट, बिल्कुल ये बहुत ही अच्छा एक्ट था, इससे बहुत सारी चीज़ कंपनी में जो व्याप्त भ्रष्टाचार थे उससे रेगुलेट किया जाता, उसे पूरा अच्छे तरीके से करने के लिए बिल्कुल था। चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस का बिल्कुल, जहां पर व्यापार वगैरह को क्या किया गया था, रोक कर धीरे धीरे उसे कंपनी को सिर्फ और सिर्फ अब धीरे धीरे कंपनी को जो व्यापार कर रही थी उस व्यापार को रोक के क्या किया जाना लगा कि भाई अब प्रशासनिक क्षेत्र में पूरी तरह से आप कदम रखना शुरू कर दीजिए। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस, ये तो बहुत बड़ा कदम था जिसमें आप जानते ही हैं उन्नीस सौ नौ और उन्नीस सौ उन्नीस में ये क्या किया गया था, जो हम कहते हैं निर्वाचन, पृथक निर्वाचक मंडल का जो मुस्लिमों के लिए अलग से निर्वाचन पद्धति वगैरह लागू किया गया था और उसमें इस, इसका विस्तार भी किया गया था उन्नीस सौ नौ में, चाहे मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार हो जाए, ये सब जो अधिनियम है अलग अलग। Protection of civil act right उन्नीस सौ पचपन, ये कुछ ऐसा नहीं था, ठीक है, इसका कोई ऐतिहासिक वगैरह नहीं रहा था, उन्नीस सौ पचपन बिल्कुल आंसर इसमें सही होगा। हाल ही में संसद की नई इमारत के निर्माण की बोली किसने जीत लिया? आपको पता होगा टाटा प्रोजेक्ट ने जीता था, ठीक है। जो संसद नया बन रहा है, क्योंकि दो हज़ार छब्बीस के बाद हमको पता है कि सबकी परिसीमन आयोग ने क्या किया, सब सीटें बढ़ेगी, लोकसभा की सीटें बढ़ेंगी, राज्यसभा की सीटें बढ़ेंगी। तो आपको कमेंट करके बताना है कि टोटल जो ये बन रहा है, जो विस्टा प्रोडक्ट के नाम से, सॉरी विस्टा विजन जो है, ये पूरा जो भी नया संसद भवन बनेगा उसमें कितने व्यक्तियों को बैठने की व्यवस्था है, ये सवाल का आंसर दीजिएगा कमेंट में। अगला सवाल है एक सौ तीस में, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारतीय निर्वाचक आयोग की स्थापना करता है? निर्वाचक आयोग, याद रखना है, निर्वाचक आयोग की जो चर्चा है तीन सौ चौबीस से तीन सौ छब्बीस के अंतर्गत निर्वाचक आयोग, और वोट देने का जो अधिकार है, जो आम मनुष्य वोट देते हैं वो आर्टिकल तीन सौ छब्बीस है। ये भी सवाल आपसे पूछा जा सकता है। जब बात करते हैं तीन सौ अड़तालीस का, तो आपको पता हो, सॉरी एक सौ अड़तालीस का, ये सब कैग वगैरह के अंतर्गत अलग अलग चीज़ों को हम लोग लेके चलते हैं। वर्तमान में राष्ट्रीय महिला आयोग उस समय में पूछा गया है, अभी का नहीं, उस समय जो राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्षा थी वो कौन थी, तो हम कहेंगे रेखा शर्मा थी, ठीक है। अगले सवाल पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
विधि का नियम या कानून का अधिराज का मतलब क्या होता है? देखो विधि का नियम जब कहते हैं तो इसका मतलब क्या होता है? सभी के लिए कानून और सभी के लिए न्यायतंत्र, बिल्कुल सही है। पहले ऑप्शन में सिर्फ पढ़ना था आंसर। विधि का नियम मतलब जितने भी हैं उस देश के नागरिक सभी के लिए कानून एक जैसा होगा, चाहे राष्ट्रपति हो चाहे आम आदमी हो, कोई मंत्री संतरी हो, सबके लिए कानून एक बराबर होगा। लेकिन ये संविधान कहता है, लेकिन वहीं पर आपको पता है कि वहां पर कुछ अपवाद की चीजें भी होती है। अगला 133 में कहता है पंचायती राज संस्थाओं को 29 कार्यों की सूची किस अनुच्छेद के अंतर्गत की गई है। पहला चीज पंचायती राज 243 में अनुच्छेद में है, लेकिन 243 में जो कार्य है 29 कार्य वो किस अनुच्छेद में दिया गया, ये सवाल थोड़ा डीपली आपसे पूछा है। पंचायती राज हम सभी लोग जानते हैं 243 सब में 243 है, ठीक है, लेकिन एच ई एफ जी तो याद रखना जी में उसका कार्य है सर जी, क्या जी में उसका काम होगा सर जी, ध्यान रखना। अब नागरिकता संशोधन कानून कब आया था आपको पता होगा, नागरिकता संशोधन अब बहुत सारा चीज़ इस पर मतलब अभी पंगा भी हुआ था सी ए को लेके, ठीक है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट की बात करते हैं, बहुत हल्ला गुल्ला हुआ था इस समय। देखिए जो चीज़ें चल रही है आपके देश में उससे जुड़ा हुआ सवाल तो बिल्कुल बनेगा। कोई कानून, कोई, कोई सुप्रीम कोर्ट ने कोई जजमेंट वगैरह दिया है उसे आप जरूर देखें, उसको नोट कर लें। उस तरह के सवाल आपके एग्जाम में बिल्कुल ही बनते हैं। उसके पीछे का क्या आर्टिकल है, उसके पीछे का क्या मुद्दा है, उससे जुड़े हुए लोग क्या हैं, किस तरह से सोचते हैं, तो वहाँ से सवाल आपके करंट अफेयर के बिल्कुल ही बनते हैं, तो इस पर आप ध्यान देंगे। तो उस समय अगर हम बात करते हैं तो ग्यारह दिसंबर दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को नागरिकता संशोधन कानून जो था सी ए जो था पारित हुआ था। अब अगला पॉइंट नेक्स्ट में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है तिहत्तरवां संविधान संशोधन, आपको याद ही होगा तिहत्तरवां और चौहत्तरवां नागरिकता से संबंधित है कि किससे संबंधित है। कानून वैधानिक शुरुआत किस संविधान संशोधन बिल से हुई थी? ठीक है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन कानून का वैधानिक शुरुआत किससे हुआ था? इकसठवां संविधान संशोधन से, या बोला बासठवां से, तिरसठवां से, चौसठवां से, या इनमें से कोई नहीं। जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन का वैधानिक शुरुआत किस संशोधन बिल से हुआ था, तब हम बात करेंगे चौसठवां संविधान संशोधन जो था उससे इसका वैधानिक कानून स्टार्ट हुआ था। अगला है 136 में बिहार सरकार ने अगस्त 2018 में एक नई योजना सतत जीविकोपार्जन योजना शुरू की है। इस योजना का उद्देश्य क्या है? देखिए ये करंट का है, बिहार स्पेशल के करंट का है, तो बिहार सरकार भी कौन कौन सी योजना आपके लिए बहुत बेहतर होगा जब आप तैयारी करते हैं तो बिहार सरकार की योजनाओं को जरूर देख लीजिएगा। आपके योजना से दो से लेकर पांच सवाल आपके योजना बेस्ड पर पूछे ही जाते हैं बिहार स्पेशल में, तो योजना पर थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। उस समय की बात करें तो इनमें से बोला गया कोई भी नहीं, ठीक है, इस योजना के जो चीज़ों में बोला गया एक से अधिक या एक से कोई नहीं। अगला है बिहार सरकार के सात निश्चय योजना में, देखिए ये सात निश्चय योजना फिर से पूछा है, मतलब योजना बहुत ही इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, इसलिए जब आप तैयारी कर रहे हो, ठीक है ना, तो उसमें करंट अफेयर के इन सारे टॉपिक्स को जरूर देख लीजिएगा जो जो टॉपिक्स पूछे गए हैं, ठीक है। और मेरा उद्देश्य भी इस तरह के सवालों को कराने का मेरा एक ही उद्देश्य है कि आपको ये पता हो जाए, इस तरह से आप अच्छे तरीके से जब तैयारी करने बैठे तो निर्धारित कर लें कि क्या क्या सेगमेंट करंट अफेयर में पूछे जा रहे हैं, क्या क्या सेगमेंट हर सब्जेक्ट में पूछा जा रहा है। जरूरी नहीं है कि सारा सेगमेंट आप कर पाएँ, लेकिन जिस सेगमेंट से प्रश्न पूछे जाते हैं उसे जरूर आप एक बार देख लें।
अगला सवाल है कि बिहार सरकार के सात निश्चय योजना में कौन सम्मिलित नहीं है? महिला रोजगार, साफ पानी पीने का, सभी परिवारों को बिजली और बाल कल्याण। तो इसमें बाल कल्याण जो है ना ये इसमें नहीं थी। अगला है बिहार का प्रति व्यक्ति शुद्ध राज्य घरेलू उत्पाद स्थिर कीमतों पर देश की तुलना में कम जो वर्ष 2018-19 में था, यह कितना था? तो आप याद बताएंगे राष्ट्रीय औसत का 33% था। कितना था? 33% था, ये ध्यान रखना। हाँ, करंट अफेयर में जीडीपी हो जाए, याद रखिएगा जीडीपी हो जाए, ये सब जो चीज़ें हैं, घाटा हो जाए, राजकोषीय घाटा हो जाए, ठीक है, तो ये सब चीज़ आप करंट में देख लीजिएगा। खास करके बैंकिंग सेक्टर का फिर जाइएगा तो repo rate, reverse repo rate, ठीक है, S L R, D S L R जो हम बात बात को कहते हैं, तो उनसे जुड़े हुए जो सवाल हैं वहाँ से आपको प्रश्न में पूछे जाएंगे, तो इसको देख लीजिएगा। अगला है कि भारत के खाद्य प्रबंधन निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य नहीं है? खाद्य प्रबंधनों का इनमें उद्देश्य कौन है? खाद्य का वितरण, खाद्यान्नों की खरीद, खाद्यान्नों के बफर स्टॉक का रख रखाव और खाद्यान्नों का निर्यात। भैया भारत में खाद्य निर्यात यहाँ पे बात करें तो निर्यात करने का कोई उद्देश्य अभी नहीं इस पर कहा गया है, जो बोर्ड ने माना है आंसर। अगले सवाल पे चलते हैं 140 में, भारत में राजस्व घाटे का तात्पर्य। तो भाई राजस्व घाटे का तात्पर्य देखिए हमने क्या कहा था, घाटा से सवाल पूछा जाएगा, तो ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, सीधा फॉर्मूला उठा के और परिभाषा सीधा उठा के पूछ दिया गया है, ठीक है। भारत सरकार को याद रखना बी उत्तर के साथ जाएंगे, भारत सरकार को अपने उन व्ययों के विश्व वित्त पोषण के लिए उधार लेने की आवश्यकता है जो पूंजीगत परिसंपत्तियों का निर्माण नहीं करती। अगला सवाल है कि 2019-20 में निम्न में कौन सा देश भारत का सर्वाधिक व्यापारिक भागीदारी वाला देश बना है? तो सबसे ज़्यादा बिजनेस जो हुआ था वो किस देश से हुआ था? जब हम बात करते हैं इसमें तो अमेरिका, यूएसए से भारत का सर्वाधिक बिजनेस हुआ था 2019 और 20 के दौरान में, वित्तीय वर्ष जो दिया गया। भारत माला परियोजना, देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। हम कह रहे थे कि जिस तरह से चीज़ें पूछी जाएगी, जिस तरह से चीज़ें घटित हो रही है, संसद में पेश हो रही है, वहां से सवाल बनते हैं। भारत माला प्रोजेक्ट जो है वो किससे संबंधित है? हम सभी लोग जानते हैं नितिन गडकरी जी। हाँ, सड़कों के निर्माण में बहुत आगे चल रहे हैं और भारतमाला जो प्रोजेक्ट है वो आपके सड़क इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़ा हुआ है। इसमें तो भाई बहुत अच्छा देश में विकास, सड़क के माध्यम में हम भी मानते हैं कि देश में विकास बिल्कुल ही ज़्यादातर बढ़ा है सड़क के मामले में आप देखें तो। अगला सवाल है कि भारत में औद्योगिक क्षेत्र की उपलब्धि को मापने के लिए निम्न कौन सी संस्था औद्योगिक उत्पादन के सूचकांक को जारी करती है? तो भाई याद रखना सीएसओ जो होती है, औद्योगिक जो है सीएसओ, वो इसको स्टार्ट करती है बोर्ड के अनुसार। व्यवसाय करने की सरलता पर 2020 की रिपोर्ट के अनुसार भारत में अपने क्रम में सुधार किया, जो क्या है विगत वर्षों के 77 से तिरसठवां स्थान है। पहले जो सड़सठ सतहत्तर था उससे अब क्या हो गया, वो जो सुधार किया गया अब तिरसठवें स्थान पर यह पहुंचा है। अगला सवाल को देख लें, 145 नंबर सवाल के साथ चलते हैं हम लोग आगे की ओर। इस सवाल में कहा जा रहा है भारत के केंद्रीय बजट में, जी हाँ दोस्तों याद रखना, भारत के केंद्रीय बजट में संस्थागत कृषि, का जो प्रवाह बढ़ाने के लिए वर्ष 2020 और 21 में के लिए साख लक्ष्य रखा गया था, तो 15 कर, 15 लाख करोड़ रुपया साख लक्ष्य रखा गया था। तो थोड़ा सा आपको बैंकिंग सेक्टर में और खास करके जो सरकार की नीतियां हैं उससे जुड़ी हुई सवालों को जरूर देख लेना चाहिए। साख वगैरह कितना रखा गया, कितना लक्ष्य है, कितना अनुमानित है, कितना प्राप्त हुआ, कितना घाटा हुआ, कितना घाटा को प्राप्त किया, पिछले की तुलना में कितना अधिक है, कितना कम है, इस तरह के सवाल बनते हैं। अगला है 146 में पीएम कुसुम योजना का उद्देश्य क्या है। देखिए पहला चीज जो पीएम किसान कुसुम योजना थी ये किसानों के लिए योजना थी, जिसमें डीजल और किरोसिन से संबंधित ये योजना थी। इसमें देखते हैं क्या था, किसानों का मानसून पर निर्भरता जी नहीं, साहूकार का निर्भरता नहीं, फूलों की खेती जी नहीं, हाँ डीजल और केरोसिन पर निर्भरता को समाप्त करना जो है इसका था, ठीक है। डीजल और पेट्रोल जो थी उससे समाप्त करना को भाई किसान ज़्यादा उस पर निर्भर होते हैं, खरीद नहीं पाते हैं, पानी पटवन वगैरह में दिक्कत होता है, तो उसको समाप्त करने की बात कहा गया था। उसे सौर ऊर्जा में जोड़ देने की कोशिश की जा रही थी कि सौर ऊर्जा के साथ खेती, जैसे पानी की आवश्यकता होगी सोलर प्लेट लगा देते हैं, उससे पानी निकाल के किसानों को दे दिया जाए, जिससे किरोसिन और डीजल पर उनका कोई ज़्यादा खर्च ना हो। अगला सवाल एक के साथ चलते हैं। भारत में कौन सा व्यावसायिक बैंक विश्व के शीर्ष 100 बैंकों में शामिल है? ICICI bank, SBI, HDFC, Kotak Mahindra. तो हम सभी लोग जानते होंगे कि एसबीआई जो है वो विश्व के, क्योंकि एसबीआई अच्छा काम भी कर रही है और अभी तक लेकर भागने वाली बात तो है नहीं। अगला है 148 में भारत सरकार ने 2020-21 के बजट में, जी हाँ बजट जरूर पढ़ लीजिएगा, भारत का भी बजट और खास करके बजट बिहार का भी, दोनों बजट से प्रश्न आपके रहते हैं। दो से चार प्रश्न आपको बजट से संबंधित होगा और जितना भी प्रश्न आप देख रहे हैं वो कहीं ना कहीं बजट से ही सवाल करंट में ज़्यादातर पूछे गए थे। तो 2020 और 21 के बजट में नई योजना जो निर्भीक एक योजना, देखिए योजना है, योजना से सवाल पूछा जाता है, घोषित की है, तो अर्थव्यवस्था के निम्न में कौन सा क्षेत्र इस योजना से लाभान्वित है? मतलब निर्भीक योजना जो है वो किस क्षेत्र से जुड़ा हुआ है, क्षेत्र पूछ दिया है। क्या वो कृषि क्षेत्र से था, औद्योगिक से, स्वास्थ्य से, निर्यात से क्या? तो निर्भीक जो है वो निर्यात से जुड़ा हुआ क्षेत्र है। क्या? निर्यात से, एक्सपोर्ट करने के क्षेत्र से ये जो फील्ड है उससे जुड़ा हुआ है। अगला सवाल है एक सौ उनचास में भारत सरकार ने एक अप्रैल 2019 से सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली शुरू की है, यह प्रणाली किससे जुड़ा हुआ है? ऑप्शन में बहुत सारा दिया हुआ है, तो ऑप्शन ई के साथ हम लोग चलेंगे, ठीक है। सीधा मैं आपको ज़्यादातर इसमें आप एक बार देख लें कि कहाँ से सवाल ज़्यादा पूछे गए। और अंतिम सवाल की ओर चलते हैं, 150 नंबर क्वेश्चन, भारत सरकार ने 2 जनवरी 2020 को बिहार राज्य को कृषि कर्मण पुरस्कार प्रदान किया या पुरस्कार दिया गया। देखिए कृषि कर्मण, कोई पुरस्कार अगर सरकार को दी जाती है तो वो इंपॉर्टेंट बन जाता है, और ये नीतीश कुमार को दिया गया था कृषि, तो ये किसे किस क्षेत्र में दिया गया था? तो भैया इसमें उत्पादन जो क्षमता थी, कृषि कर्मण पुरस्कार उसमें नीतीश कुमार को दिया गया था। बिहार की उत्पादन क्षमता बहुत अच्छी हुई थी और खास करके दो फसल पे हुई थी। ये करंट अफेयर उससे जुड़ा हुआ सवाल है। और दो फसल कौन कौन सी थी, अगर हम बात करें तो मक्का की और गेहूं की फसल जो बिहार में थी उस समय सबसे ज़्यादा हुई थी, और इसी के लिए उन्हें कृषि कर्मण का पुरस्कार दिया गया था उत्पादन क्षमता के आधार पर। तो ये 150 के 150 क्वेश्चन रहे और अच्छे तरीके से आपने देखा भी होगा। तो इसी तरह से दोस्तों अगर आप अभी तक Bihar Adda247 चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको क्लास की नोटिफिकेशन और सारा कुछ आपको मिलता रहेगा। साथ ही साथ आपको पता है 68th BPSC के लिए, 68th BPSC के लिए अभी हमारे चैनल के द्वारा Loknayak series free of cost में चलाया जा रहा है। लोकनायक सीरीज आप देख सकते हैं, जहां मैं साइंस का क्लास लेके आ रहा हूं, ठीक है। साइंस की क्लास आपको 12 बजे से 1:30 बजे के बीच आपको देखने को मिलेगा, ठीक है मित्र। और ये जो लोकनायक सीरीज है ये 8 से लेकर 3 बजे तक रेगुलर चलती रहती है, ठीक है। और साथ ही साथ आप देखेंगे कि आपको और भी जो अभी तो मैंने आपको क्या किया, सिक्सटी सेवन्थ बीपीएससी क्लियर करवा चुका हूँ, 66 हो चुका है। इसी तरह पैंसठवीं, चौंसठवीं, बासठवीं, तिरसठवीं हर बीपीएससी के सवाल को मैं प्रीवियस ईयर को लेके आऊँगा और आपके सामने इसको मैं पूरा का पूरा आंसर उसको बताऊंगा, जिससे आपको ये पता चल जाएगा किस सेगमेंट से प्रश्न कितने कितने आ रहे हैं, तो आपको बनाने में और अपनी तैयारी करने में बहुत ज़्यादा सहूलियत होगी, ठीक है दोस्तों। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिए, बिल्कुल एकदम सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और एक बार लाइक का बटन अगर आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक का बटन आप जरूर प्रेस कर दें और सेशन को इसको शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर आपके मन में कोई सवाल है, कोई असमंजस है, कुछ अगर आप पूछना चाहते हैं या कुछ सलाह देना चाहते हैं तो आप इसके कमेंट में ज़रूर ऐड कर दीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं हम लोग अगली सीरीज में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, थैंक यू।